हो चुका आगाज रण का, वर्दी पाने की तैयारी है, वर्दी तो सिर्फ उसी को मिलेगी जिसका संघर्ष जारी है। नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 और असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए गाइस हमने UP GK की क्लास स्टार्ट करने के लिए आपको बताया था और आज 10 फरवरी हो चुकी है और शाम के साढ़े सात बज चुके हैं। अपने मित्र को भी बुला लाइए आप सभी प्यारे भाई बहन इस क्लास में, क्योंकि 10 फरवरी खास होगा, UP GK खलास होगा। हम बहुत दिनों से आपके लिए वेट कर रहे थे कि 10 फरवरी कितनी जल्दी आए और हम आपको इतनी बेहतरीन क्लास दे सकें। देखो इस क्लास में आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं जो कि स्पेशल UP GK होंगे। और इसके अलावा आपको बता दें कि ये जो है ये ना कि उत्तर प्रदेश पुलिस बल्कि हर एक एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसमें भी UP GK पूछा जाता है। तो आइए भगवान श्री गणेश का नाम लेकर के आज की इस क्लास का शुभारंभ करते हैं। और इस क्लास में कम से कम लाइव की संख्या गाइस आप 120-25 से अधिक पहुंचा दीजिएगा। आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है क्योंकि इस क्लास में कम से कम लाइव की संख्या 100 के पार होनी चाहिए। कृपया हमारे इस टारगेट को पूरा जरूर कीजिएगा। तो बिना किसी देरी के आइए बढ़ते हैं क्लास की तरफ। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 UP GK खल्लास ये वीडियो होने वाला है। इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो अब आइए बढ़ते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। और मैं आप सबको बता दूं कि मैं जो भी क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आप ये बात अपने दिमाग में रख लीजिए कि फटाफट आंसर दीजिएगा, क्योंकि गाइस क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा है, हमारे पास समय बहुत कम है। देखो रात के बारह बज जाए एक बज जाए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन गाइस आप सभी लोग दिल खोल कर इस क्लास को देखिए क्योंकि इस क्लास में गाइस आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो अब आइए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? देखो जो गाइस क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन करने लायक रहेगा मैं उसका एक्सप्लेनेशन कर दूंगा। हालांकि गाइस मैं अगर सभी क्वेश्चन का करूंगा तो गाइस ये अगर मैं साढ़े सात बजे इस समय स्टार्ट किया हूं तो ये आपकी लगभग सुबह के लगभग चार बज जाएंगे, तो ऐसा नहीं करना चाहता हूं। इसीलिए गाइस मैं सोचता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट होंगे मैं उसका एक्सप्लेनेशन आपको बता दूंगा, ठीक है। देखो पहला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था, फटाफट आंसर देंगे। देखो मेरे प्यारे भाई बहन, उत्तर प्रदेश को पहले किस नाम से जाना जाता था? राइट आंसर हो जाएगा यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से, ठीक है, यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से। और गाइस आपको इसके अलावा यूनाइटेड प्रोविंस के अलावा कहीं कहीं देखने को मिल जाएगा ऑप्शन में संयुक्त प्रांत, तो ठीक है आप ये भी याद रखिएगा संयुक्त प्रांत या फिर यूनाइटेड प्रोविंस आपका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था? क्वेश्चन नंबर टू, उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था? फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का।
राइट आंसर हो जाएगा गाइस यहाँ पर मथुरा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मथुरा बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था, तो मथुरा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश राज्य एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर किए गए? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश राज्य एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर किए गए? प्यारे भाइयों, इस क्लास को शेयर करके कम से कम लाइव की संख्या 100 के पार पहुंचा दीजिए। मेरा इस क्लास के लिए एक ही टारगेट है कि इस क्लास में कम से कम 100 के पार लाइक होने चाहिए। और गाइस, अगर मैं आप सभी लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं तो आपका भी फर्ज बनता है इस क्लास को दिल से लाइक कर दीजिए। सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक जरूर कर देंगे। उत्तर प्रदेश राज्य एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर किए गए, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। राइट आंसर हो जाएगा 7 दिसंबर 1947 को। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए 7 दिसंबर 1947। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला, उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? देखो मैं आपको बता दूं, मैं फटाफट आंसर बताते हुए आगे बढ़ रहा हूं, लेकिन आप दिमाग में रखते हुए हर एक क्वेश्चन को चलेंगे, ठीक है। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिलेगी, निश्चिंत रहिए। उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर 1994 में। मित्र यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में। बी आंसर जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बी आंसर बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक कौन रहे? तो देखो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक समय तक कौन रहे? जो गाइस प्रथम मुख्यमंत्री हैं वही, मतलब गोविंद बल्लभ पंत। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन गोविंद बल्लभ पंत बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक कौन रहे, तो गोविंद बल्लभ पंत। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन ए जो है ना, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि उत्तर प्रदेश में सबसे अल्प समय तक कौन मुख्यमंत्री के पद पर रहे? सबसे अल्प का मतलब हुआ कि सबसे कम समय तक। बताइए क्वेश्चन नंबर 6 राइट आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखो त्रिभुवन नारायण सिंह, त्रिभुवन नारायण सिंह जो है गाइस ये सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री के पद पर रहे। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, केवल एक वर्ष के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ब्रह्मा समाज के संस्थापक है, ब्रह्म ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? Question number seven, right answer हो जाएगा यहाँ पर आपका जो गाइस यहाँ पर राजा राम मोहन राय है, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? राजा राम मोहन राय, ठीक है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? देखो मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Question number eight, तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा राज्यपाल के द्वारा। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, राज्यपाल के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? देखो, अभी तक पहले आपसे पूछा गया कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो आपने बताया राज्यपाल। अब बताइए राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? क्वेश्चन नंबर नाइन। देखो, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार है? उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का वो हो जाएगा त्रिस्तरीय। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी त्रिस्तरीय। ठीक है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा राज्यपाल को। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं राज्यपाल को, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार राज्यपाल को है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह जो है सिंह स्तंभ वह उत्तर प्रदेश में कहाँ है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे। राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर सारनाथ में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सारनाथ। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर हो जाएगा गाइज यहाँ पर मथुरा भी था, कौशाम्बी और प्रयाग, ये तीनों थे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा ऑप्शन डी सभी। ठीक है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि इनमें तीनों, करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? देखो, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो याद रखिएगा मेरठ से हुई थी। ठीक है, और ये कब हुआ था, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम शुरू कब हुआ था, तो याद रखिएगा गाइस अठारह सौ सत्तावन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन डी दे रहे हैं कि अठारह सौ सत्तावन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? लगभग सभी जानते होंगे। और गाइस मैं आप सबको बता दूं कि आप इस क्लास के अंत तक बने रहिएगा। मैं आपसे दावा करता हूं आपका एक भी UP GK क्वेश्चन बचेगा नहीं जो आपके एग्जाम में आए और आप उसे हल ना कर पाएँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये क्लास आपकी बहुत ही बेहतरीन होने वाली है। चाहे जितनी देर चलेगी, चाहे जितनी देर मुझे आपके लिए बोलना पड़े, अपनी एनर्जी लॉस करनी पड़े, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए मेहनत करूँगा, क्योंकि मेरा टारगेट है कि आप सभी को सिलेक्शन दिलवाना, आप सभी को वर्दी दिलवाना। विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के आगरा में स्थित है, आप सभी को पता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुआ था?
देखो बौद्ध धर्म बताया गया ना, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सारनाथ में, ठीक है। देखो गाइस आप सभी को पता है कि जो गौतम बुद्ध थे उन्होंने उपदेश कहाँ दिए थे, तो आपको पता है कि सारनाथ में, ठीक है। हालाँकि मैंने इसकी ट्रिक आपको बताई थी कि गौतम जन्मे लुम्बिनी, बोध गया में ज्ञान, सारनाथ में सीख दी, कुशीनगर में जान। मतलब गौतम बुद्ध जी का जन्म लुम्बिनी में हुआ और बोध गया में उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया, सारनाथ में सीख दी और कुशीनगर में उनकी मृत्यु हो गई। तो यहाँ पर गाइस वज्रयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ, सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सारनाथ में। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सत्रह कि किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया। संयुक्त प्रांत यहाँ पर बताया गया ना, मैंने सबसे पहला ही क्वेश्चन आपसे था, आपसे पूछा गया था कि जो उत्तर प्रदेश का पुराना नाम है वह क्या है, तो आपने बताया था यूनाइटेड प्रोविंस, और मैंने आपको बताया था कि आपको ऑप्शन में यूनाइटेड प्रोविंस के अलावा संयुक्त प्रांत भी देखने को मिल सकता है। तो अब बताइए कि उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत कब रखा गया था, क्वेश्चन नंबर सत्रह। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर सत्रह का बता रहे हैं कि उन्नीस सौ सैंतीस में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका, ए आंसर जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सबसे पहले किस नगर से हुआ। मैंने अभी आपको बताया था कि जो उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, ये इसका आरंभ कहाँ से हुआ, तो याद रखिएगा मेरठ से हुआ प्यारे भाई। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बी आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस में, किस सन में बना। उत्तर प्रदेश भारतीय गणराज्य का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना, सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी 26 जनवरी 1950। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 19 का ऑप्शन बी दे रहे हैं 26 जनवरी 1950, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया। क्वेश्चन काफी ज्यादा बेहतरीन है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया। तो देखो क्वेश्चन नंबर 20 का जो सही आंसर हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 20 का, पंडित जवाहरलाल नेहरू। उत्तर प्रदेश में किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, याद रखिएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ। उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ, क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी प्यारे भाई बहन राइट आंसर बताएंगे क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, देखो उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र का कांड जो हुआ ये कब हुआ, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा 9 अगस्त 1925। 9 अगस्त 1925 आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्यारे भाई अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में चंदावर का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था। उत्तर प्रदेश में चंदावर का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था। क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट राइट आंसर बताएंगे क्या हो जाएगा।
देखो जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर चंदावर का पूछ रहा है ना, बिल्कुल सही है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि ग्यारह सौ चौरानवे में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? देखो जब पानीपत का युद्ध हुआ था उसी के एक वर्ष बाद गाइस खानवा का युद्ध भी हुआ था। तो 26 को पानी पिया, 27 को खाना खाया, आपको पता होगा। तो खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में। राइट आंसर हो जाएगा प्यारे भाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी जो है ना ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? बताइए राइट आंसर क्या होगा। उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? तो जो दो, देखो गाइस यहाँ पर आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा 1526 में। ऑप्शन बी जो है ना ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन 1526 बता रहे हैं बिल्कुल सही है। अगला आपके सामने अगला है कि उत्तर प्रदेश में सामूगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? क्वेश्चन काफी ज्यादा बेहतरीन है, फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन। राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश में सामूगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? तो देखो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25 का आपका वो हो जाएगा यहाँ पर सोलह सौ अट्ठावन में। याद रखिएगा प्यारे भाई सोलह सौ अट्ठावन में। अगला है कि उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा जो है ये कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर 26। देखो बुलंद दरवाजा जो है ये फतेहपुर सीकरी में है, याद रखिएगा मित्र। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा फतेहपुर सीकरी, ठीक है। अगला है कि उत्तर प्रदेश में चौखंडी स्तूप कहाँ स्थित है? देखो इस प्रकार क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं और लगभग इसी प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में भी आते हैं। तो जितने भी UP GK से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। देखो उत्तर प्रदेश में चौखंडी स्तूप कहाँ है, तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 27 का हमारे प्यारे भाई सारनाथ में। डी आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया। सभी प्यारे भाई फटाफट आंसर दिया करें। देखो अगर मैं बहुत देर अगर एक क्वेश्चन में लगाऊंगा तो मुझे बहुत सारे क्वेश्चन कवर करने हैं तो नहीं हो पाएगा प्यारे भाई, इसीलिए मैंने हर एक क्वेश्चन के लिए लगभग आपको दो से तीन सेकंड का समय दे रहा हूँ, बस इससे ज़्यादा नहीं दे पाऊंगा। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। याद रखिएगा शुंग काल का। ऑप्शन सी जो है प्यारे भाई आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? देखो गाइस यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा जहां पर आपका ताजमहल है वहीं लाल किला भी है। कहने का मतलब है आगरा जो है ना ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? बताइए, उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? अभी आपसे मैंने बताया था गाइस, क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? अशोक का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में अकबर की रानी जोधाबाई का महल कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में अकबर की रानी जोधाबाई का महल कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या होगा? देखो प्यारे भाई, उत्तर प्रदेश में अकबर की रानी जोधाबाई का महल जो है ये फतेहपुर सीकरी में है। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ए आंसर दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में दिया सलाई बनाने का कारखाना नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है आपसे बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस। दिया सलाई का मतलब ये हुआ गाइस, जो आपके घर में माचिस होती है उसी को दिया सलाई कहा जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि आगरा में, बिल्कुल आगरा में इसका उद्योग बिल्कुल भी नहीं है। बरेली, इलाहाबाद और सहारनपुर में है। इलाहाबाद मतलब प्रयागराज में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी आगरा में नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, उत्तर प्रदेश के किस जिले में त्रिवेणी स्ट्रक्चर लिमिटेड कारखाना स्थित है? त्रिवेणी स्ट्रक्चर लिमिटेड कारखाना स्थित है। Question number thirty three, Triveni नदी कहाँ बहती है आप ये बताइए सबसे पहले। तो आपको पता होगा गाइस कि जो तीनों नदियों का संगम है वो कहाँ है, तो वो है प्रयागराज में। यहाँ पर गाइस इलाहाबाद हो गया है, लेकिन हालांकि यहाँ पर इलाहाबाद भी आपसे लिखा जा सकता है, इसका मतलब नहीं है। तो इलाहाबाद या प्रयागराज, करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन डी जो है ना, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने कहाँ पर स्थित हैं? बताइए, उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने कहाँ पर स्थित हैं? देखो प्यारे भाई, यहाँ पर जो चुर्क एवं डल्ला है ना, यहाँ पर सीमेंट के कारखाने स्थित हैं। और चुर्क जो है ये कहाँ पड़ता है याद रखिएगा, ये सोनभद्र में पड़ता है। और डल्ला जो है ना ये मिर्जापुर में पड़ता है, डल्ला मिर्जापुर में और चुर्क सोनभद्र में। तो याद रखिएगा, आपसे सोनभद्र और मिर्जापुर भी दिया जा सकता है या फिर चुर्क एवं डल्ला भी दिया जा सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन डी चुर्क एवं डल्ला में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, उत्तर प्रदेश का सूक्ष्म यंत्र बनाने का प्रमुख औद्योगिक केंद्र कौन सा है? उत्तर प्रदेश का प्रमुख जो औद्योगिक केंद्र है सूक्ष्म यंत्र बनाने का, वह कौन सा है? Question number thirty five, right answer हो जाएगा उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ। बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए लखनऊ में, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है।
बताइए उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज कहाँ है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, वो हो जाएगा कानपुर में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का डी आंसर जो है ना, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि भारत की केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री कौन है? भारत की केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री कौन है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या होगा। अभी तक आपने क्लास को लाइक नहीं किया है तो आप सभी प्यारे भाइयों बहनों से मैं दिल से रिक्वेस्ट करता हूं, एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक जरूर कर देंगे, फटाफट आंसर देंगे तो मैं कम समय में ही आपके सारे क्वेश्चन को कवर कर लूंगा। भारत के केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री राजकुमारी अमृता कौर है? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री जो कि उत्तर प्रदेश की ही बनी थी, लेकिन यहाँ पर महिला बात कर रहा है, याद रखिएगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर श्रीमती सुचेत, यहाँ पर गाइस टाइपिंग मिस्टेक है ना, श्रीमती सुचेता कृपलानी, सुचेता होगा, सुचेता कृपलानी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है, जो डी आंसर है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश की प्रथम, उत्तर प्रदेश में सॉरी, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन याद रखिएगा, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति जो है वह कौन है? श्रीमती प्रतिभा, प्रतिभा पाटिल, यहाँ पर प्रतिभा है, ठीक है, श्रीमती प्रतिभा पाटिल जो है ये भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति हैं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए श्रीमती प्रतिभा पाटिल। अगला क्वेश्चन है कि भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन है? भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन है? क्वेश्चन नंबर चालीस। देखो गाइस, अगर आपसे गणेश वासुदेव, गणेश वासुदेव मावलंग, मावलंकर दे दिया जाएगा ऑप्शन में तो आप उसे ही टिक मारिएगा, या फिर ऑप्शन में आपको जीबी मावलंकर भी दिया जा सकता है। यानी गणेश वासुदेव मावलंकर का जो शॉर्टकट नेम है वो जीबी मावलंकर है। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन ए, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष जीबी मावलंकर या गणेश वासुदेव मावलंकर थे। उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था? मैंने अभी आपको ट्रिक बताया था गाइस कि गौतम जन्मे लुम्बिनी, बोध गया में ज्ञान, सारनाथ में सीख दी, कुशीनगर में जान। तो निर्वाण का मतलब हुआ कि उनकी जान कहाँ पर गई थी, तो कुशीनगर में, मैंने आपको बताया ना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी कुशीनगर में। अगला है कि प्रसिद्ध दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? प्रसिद्ध दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर बयालीस का बताना है कि देवगढ़ में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा भाई ऑप्शन ए जो है ना ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध संगीतज्ञ स्वामी हरिदास किस मुगल शासक के समकालीन थे? उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध संगीतज्ञ स्वामी हरिदास किस मुगल शासक के समकालीन थे? क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का राइट आंसर बता रहे हैं कि अकबर के, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा भाई, अकबर के बिल्कुल सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक प्रचलित लोक नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक प्रचलित लोक नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा है?
तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 44 का बता रहे हैं, नौटंकी, बिल्कुल सही है, नौटंकी। देखो यहाँ पर नौटंकी है ना, अगर आपसे ऑप्शन में बिरहा दिया जाएगा ना तो बिरहा भी आप मारिएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? नौटंकी। अगला, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश। देखो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में बात कर रहा है, गलती नहीं करना भाई, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 45, फटाफट आंसर दीजिए भाई, बहुत क्वेश्चन को कवर करना है। देखो राइट आंसर हो जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश जो थे वह कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका doctor Nagendra Singh, option A आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश का छोलिया नृत्य गति किस जाति में प्रचलित है? छोलिया नृत्य गति किस जाति में प्रचलित है? क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर बताने कि राजपूत में, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी राजपूत में। अगला है कि उत्तर प्रदेश की वर्तमान राजधानी कौन सा नगर है? अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लग रही है, अगर आपको लग रहा है कि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन से मैं दिल से रिक्वेस्ट करता हूं, एक बार इस क्लास को अपने सभी प्यारे मित्रों तक जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिए। इस क्लास में लाइव की संख्या 100 के पार हो जानी चाहिए। मैं आपसे दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ, एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक ज़रूर कर देंगे। और अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है और अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, तो आपका भी फर्ज बनता है क्लास को लाइक कर दीजिए। एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक जरूर कर देंगे। उत्तर प्रदेश की वर्तमान राजधानी कौन सी है? लखनऊ भाई, ऑप्शन सी जो है ना ये आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? 48 राइट आंसर जो हो जाएगा ना वो हो जाएगा कुंवर सिंह। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। अगला कि 1905 की बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? 1905 की बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? अब देखो यहाँ पर बनारस लिखा गया ना, तो आप खुद समझ सकते हैं कि बनारस अधिवेशन की बनारस ही करेगा। तो 1905 की बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता बनारस ने की भाई। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी है जो ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही है। अगला, औरंगजेब ने अपने भाई सुजा को प्रदेश के किस नगर के निकट पराजित किया? जो क्वेश्चन नंबर 50 है यहाँ पर इलाहाबाद लिखा गया है या फिर प्रयागराज, आप कुछ भी कह सकते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी इलाहाबाद। अगला है कि उत्तर प्रदेश का वर्तमान नाम कब पड़ा? क्योंकि पहले उत्तर प्रदेश का नाम क्या था? संयुक्त प्रांत था, तो उसका वर्तमान नाम उत्तर प्रदेश कब पड़ा ये बताइए। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, 12 जनवरी 1950, याद रखिएगा 12 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश का वर्तमान नाम यानी जो उत्तर प्रदेश है ये पड़ा था। इसके पहले क्या था? यूनाइटेड प्रोविंस या फिर संयुक्त प्रांत। राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन बी 12 जनवरी 1950। ठीक है, अगला, उत्तर प्रदेश में तांबा किस जिले में पाया जाता है?
देखो जो ललितपुर है यहाँ पर तांबा पाया जाता है भाई। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी ललितपुर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में भारत की कुल कितनी प्रतिशत कृषि योग्य भूमि है? उत्तर प्रदेश में भारत की कुल कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है? ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, बताइए 53 का राइट आंसर क्या होगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 53 का बता रहे हैं कि केवल और केवल 22 प्रतिशत बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। अगला है कि संपूर्ण भारत का लगभग कितना खाद्यान्न उत्तर प्रदेश उत्पादित करता है। इस प्रकार क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं क्योंकि कंपटीशन काफी ज्यादा टफ हो चुका है, याद रखिएगा। देखो संपूर्ण भारत का लगभग कितना खाद्यान्न उत्तर प्रदेश उत्पादित करता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा केवल और केवल 21% भाई। अगला, उत्तर प्रदेश को कृषि द्वारा लगभग कितने प्रतिशत आय होती है? राइट आंसर हो जाएगा अड़सठ प्रतिशत, बिल्कुल सही, बी आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में रॉक फास्फेट कहाँ पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर छप्पन। उत्तर प्रदेश में रॉक फास्फेट बांदा में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? बांदा में। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से निकाला जाता है? देखो उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से निकाला जाता है? बांदा से ही निकाला जाता है मित्र, याद रखिएगा। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि उत्तर प्रदेश की कौन सी मिट्टी सबसे, उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है? बताइए राइट आंसर क्या होगा। उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है? अट्ठावन नंबर। देखो लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी व काली मिट्टी ये दोनों उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती हैं भाई। देखो लाल व काली मिश्रित, यहाँ पर ऑप्शन डी जो है ना, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बोर बिल्कुल भी नहीं होना है। अगर मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, अगर मैं आपके लिए जी जान लगाकर मेहनत कर रहा हूँ तो आपको हमसे दोगुनी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि वर्दी आपको पहनना है। क्योंकि अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ तो आपको भी मेहनत करना पड़ेगा। सारी क्लास अटेंड कीजिएगा, बीच में छोड़कर नहीं जाना है किसी भी मित्र को। अगला, non plastic fire clay Uttar Pradesh में कहाँ पाया जाता है? Non plastic fire clay Uttar Pradesh में कहाँ पाया जाता है? यहाँ पर है, है भाई। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 59 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि मिर्जापुर में, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर 60।
राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर साठ का यहाँ पर उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार जो हैं ये ललितपुर में पाए जाते हैं। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ललितपुर से तो हमारे बहुत सारे छात्र बिल्कुल बिलोंग भी करते होंगे, तो ललितपुर याद रखिएगा, आपके ही क्षेत्र में यूरेनियम के भंडार पाए जाते हैं। राइट आंसर क्या होगा? ललितपुर। अगला कि उत्तर प्रदेश का भारत के चावल उत्पादक राज्यों में कौन सा स्थान है? क्वेश्चन नंबर इकसठ, उत्तर प्रदेश का भारत के चावल उत्पादक राज्यों में कौन सा स्थान है? याद रखिएगा जो चावल उत्पादक में उत्तर प्रदेश जो है भारत में द्वितीय स्थान प्राप्त करता है भाई। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। अगला कि उत्तर प्रदेश में किस मौसम में सरसों की उपज की जाती है? सरसों की उपज कब की जाती है? क्वेश्चन नंबर बासठ। इस समय वही मौसम भी चल रहा है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सरसों की फसल जो है ये कब की जाती है? रबी के मौसम में भाई। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही है। अगला है कि तंबाकू की कृषि उत्तर प्रदेश में किस कार्य के लिए की जाती है? यानी कि निर्वात हेतु, खाने और हुक्का हेतु या फिर सिरा उत्पादन हेतु। बताइए राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 63। तंबाकू की कृषि उत्तर प्रदेश में किस कार्य के लिए की जाती है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा खाने और हुक्का पीने हेतु। करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी, खाने और हुक्का हेतु। जो भी ऑप्शन ए दे रहे हैं गलत हो जाएगा, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। उत्तर प्रदेश में गन्ना उत्पादक की दृष्टि से कौन सा स्थान है? भारत में गन्ना उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 64 का। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि प्रथम स्थान है, प्रथम स्थान है, याद रखिएगा भारत में गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, फर्स्ट पर आता है गन्ना उत्पादन में। अगला है कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक सिंचाई किस निम्नलिखित में से किस साधन द्वारा की जाती है? उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक सिंचाई निम्नलिखित में से किस साधन द्वारा की जाती है? सबसे ज्यादा सिंचाई जो है ये कुएँ एवं नलकूप के द्वारा की जाती है। हालाँकि गाइस अब तो कुएँ नलकूप का जमाना ही नहीं रह गया है, वो इंजन आ गया है जो पानी वाला होता है। इसके अलावा गाइस मोटर आ चुके हैं। तो मतलब गाइस यहाँ पर लेकिन अगर ऑप्शन में आपको दिया जाता है तो इंजन मोटर नहीं दिया जाएगा, कुएँ और नलकूप ही दिए जाएंगे, याद रखिएगा। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में गोकुल बैराज का निर्माण कब प्रारंभ किया गया? याद रखिएगा भाई यहाँ पर सही हो जाएगा दिसंबर 1990। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है?
जो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 67 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि शारदा नहर, शारदा नहर जो है ना ये उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है भाई। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी पर है? उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी पर है? क्वेश्चन नंबर अड़सठ। सही आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि रानी लक्ष्मीबाई बांध बेतवा नदी पर है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस स्थान की सिंचाई हेतु देवकली पंप नहर परियोजना का कार्य प्रारंभ किया गया? उत्तर प्रदेश के किस स्थान की सिंचाई हेतु देवकली पंप नहर परियोजना का कार्य प्रारंभ किया गया? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 69 का गाजीपुर में। ए आंसर जो भी हमारे प्यारे भाई बहन दे रहे हैं बिल्कुल सही है। अगला मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन अगला आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में शारदा नहर प्रणाली का निर्माण कार्य किस वर्ष प्रारंभ किया गया? फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन काफी ज्यादा बेहतरीन है, राइट आंसर देंगे। उत्तर प्रदेश में शारदा नहर प्रणाली का निर्माण कार्य किस वर्ष प्रारंभ किया? राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि 1928 में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? लगभग सभी को इसका आंसर पता होगा, फटाफट आंसर दे देंगे। बहुत सारे क्वेश्चन है भाई, छोड़कर नहीं जाना है क्लास, काफी ज्यादा बेहतरीन क्लास है। मैंने आपके लिए लगभग एक हफ्ते या डेढ़ हफ्ते से मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ। तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 71 का डॉल्फिन। डॉल्फिन जो है ये भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है भाई। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला कि भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है बताइए? भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? क्वेश्चन नंबर बहत्तर राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं बाघ। बाघ बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला कि भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? गीत बात कर रहा है ना कि गान, याद रखिएगा। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 73 का ए वंदे मातरम। वंदे मातरम जो है ये भारत का राष्ट्रीय गीत है, किनके द्वारा लिखा गया? याद रखिएगा बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा वंदे मातरम गीत लिखा गया है भाई। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि भारत का राष्ट्रीय फल, फल तो भाई सभी जानते होंगे। देखो ये मतलब नहीं है कि आप जो क्वेश्चन जानते हैं वो क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा भाई, जो क्वेश्चन जानते हो वही एग्जाम में आएगा। और सिंपल क्वेश्चन आते हैं, कठिन बहुत नहीं आते हैं, लेकिन हाँ पढ़ना पड़ेगा आपको, ये नहीं है कि पढ़ो मत। आम जो है ये भारत का राष्ट्रीय फल है। अगला कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है बताइए, राइट आंसर क्या होगा? शतरंज, कबड्डी, फुटबॉल, हॉकी।
बचपन में कबड्डी बहुत खेलते हैं लेकिन कबड्डी गलत होगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 75 का राइट आंसर होगा हॉकी। हॉकी जो है ना, हॉकी जो है भाई, ये हॉकी जो है ये भारत का राष्ट्रीय खेल है। हाँ याद रखिएगा, हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है ये भी आप बता दो कि हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है। याद रखिएगा सही आंसर होगा यहाँ पर मेजर ध्यानचंद। मेजर ध्यानचंद जो है ना, इसे हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है। अगला कि भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा उत्पादन होता है, भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा उत्पादन कहाँ होता है? Question number 76 right answer हो जाएगा आपका ऑप्शन ए राजस्थान में। अगला है कि भारत में पवन ऊर्जा का सबसे उत्पादक राज्य कौन सा है? देखो मैं आपको बता दूं, ये जो क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, याद रखिएगा सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर होगा पवन ऊर्जा का सबसे उत्पादक राज्य कौन सा है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तमिलनाडु। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। अगला कि कत्था जो है ये किस वृक्ष से बनाया जाता है? कत्था जो है ये किस वृक्ष से बनाया जाता है? 78 जो खैर, खैर मतलब ये हो जैसे बबूल का पेड़ होता है ना, कांटे होते हैं बड़े बड़े, अगर एक भी कांटे लग जाए तो हालत खराब कर देता है। लेकिन जो कत्था है ना, ये किस वृक्ष से बनाया जाता है? खैर से ही बनाया जाता है भाई, ये खैर से बनाया जाता है। खैर, खैर कहते हैं ना, खैर में रहिए, तो वही आंसर होगा आपका यहाँ पर, कांटा होता है इसमें, ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला है कि चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 79। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 79 का बता रहे हैं कि बांदा में, बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। अगला है कि उत्तर प्रदेश का बृहत्तम उद्योग निम्नलिखित में से कौन सा है? उत्तर प्रदेश का बृहत्तम मतलब यह हुआ गाइस कि जो सबसे ज्यादा प्रमुख उद्योग है ये बताइए, यानी कि सबसे ज्यादा जो उद्योग मनाया जाता है वो कौन सा है बताइए। राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सी, बहुत इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर हो जाएगा हथकरघा उद्योग। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन हथकरघा उद्योग बता रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर गन्ने की खोई, गन्ने की खोई का मतलब ये हुआ कि जो गन्ना होता है ना, गन्ना जब उसे गाय से किसी जैसे मशीन होती है उसमें पेरते हैं, ठीक है, पेरना होता है, तो उसमें जब पेरते हैं तो जो गाइस उसके निकलती है लकड़ियाँ जो बचती हैं ना, सफ़ेद सफ़ेद होती हैं, उसे ही खोई कहा जाता है। और उस खोई से जो कार्ड बोर्ड बनाया जाता है वो कहाँ और किस स्थान पर बनाया जाता है बताइए। राइट आंसर क्या होगा बताइए जल्दी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, जहां से स्वतंत्रता संग्राम की पहली क्रांति आरंभ हुई थी, कहां से? मेरठ से। राइट आंसर क्या होगा? मेरठ। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तेल शोधक कारखाना प्रदेश के किस नगर में स्थित है?
तेल शोधक कारखाना प्रदेश के मथुरा में स्थित है। जो भी हमारे प्यारे भैया बहनों आंसर दे रहे हैं कि मथुरा में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आइयो अगला क्वेश्चन बताइयो कि इसका राइट आंसर क्या हो जाए। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? देखो ताला उद्योग बताया गया ना, और आप ये भी याद रखिएगा कि ताला नगरी किसे कहा जाता है, बताइए। देखो ताला नगरी अलीगढ़ को कहा जाता है और ताला उद्योग के लिए अलीगढ़ ही प्रसिद्ध है भैया। राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी अलीगढ़। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन अलीगढ़ बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर श्री राम की जन्म स्थली है, जहां से मैं बिलोंग करता हूं? बिल्कुल सही है। बहुत बार तो आप आएंगे भी और लगभग आए भी होंगे। कितनी बार आप आए हैं बताइए। उत्तर प्रदेश के श्री राम जन्मस्थली अयोध्या में। कहाँ है? अयोध्या भैया, अयोध्या। राइट आंसर क्या होगा? अयोध्या में। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मैं गाइस अयोध्या से ही हूँ, ठीक है, याद रखिएगा, श्री राम नगरी। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि प्रसिद्ध आनंद भवन प्रदेश के किस नगर में स्थित है? पचासी। देखो यहाँ पर गाइस मैं आपको बता दूं, जो इलाहाबाद है इसे प्रयागराज भी कहा जाता है, हालांकि मैंने इलाहाबाद ही लिख दिया है, ठीक है। ये गाइस यहाँ पर प्रयागराज में दो बार टाइपिंग करना पड़ता था, तो बहुत सारे क्वेश्चन टाइप किए हैं, इसलिए मैंने इलाहाबाद शॉर्टकट था फटाक से लिख दिया है, हालांकि मैंने सोचा बता देंगे आपको। तो आनंद भवन जो है ना ये इलाहाबाद में ही स्थित है भैया, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगला यहाँ पर ये रहा कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में कुंभ मेला लगता है? कुंभ मेला उत्तर प्रदेश के किस नगर में लगता है? 86। राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद या फिर प्रयागराज में। जो कुंभ मेला है ये इलाहाबाद या प्रयागराज में लगता है, बी आंसर आपका राइट होगा। जोधाबाई का महल प्रदेशों में कहाँ पर स्थित है? जोधाबाई का महल ये कहाँ पर स्थित है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं फतेहपुर सीकरी बिल्कुल सही आंसर होगा। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर श्री कृष्ण की जन्मस्थली है? अट्ठासी। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर श्री कृष्ण की जन्मस्थली है? आप में से कुछ ऐसे भी प्यारे भाई बहन होंगे जो मथुरा से बिलोंग करते होंगे, तो श्री कृष्ण की जन्मस्थली कहाँ है? मथुरा में है। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? क्वेश्चन नंबर 89। तराई क्षेत्र भैया, तराई क्षेत्र जो है ना ये आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला कि कर्णवास प्रदेश के किस जिले में स्थित है? कर्णवास प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सही आंसर हो जाएगा बुलंदशहर में। कर्णवास जो है ये बुलंदशहर में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी बुलंदशहर में।
अगला क्वेश्चन है कि भारत के निम्न में से किस राज्य में पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है? बताइए इक्यानवे। भारत के निम्न में से किस राज्य में पुरुषों की संख्या स्त्रियों की संख्या से कम है? राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा केरल। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत में सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा जो है ये किस नदी पर बना है? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बानवे का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 92 का बता रहे हैं कि सतलुज, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 92 का आपका ऑप्शन बी, भाखड़ा बांध जो है ये सतलुज नदी पर बना है। अगला है कि भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? सही आंसर हो जाएगा जमशेदपुर में भाई, जमशेदपुर में बिल्कुल सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? बताइए राइट आंसर क्या होगा? भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? लगभग हम हंड्रेड क्वेश्चन कवर करने वाले हैं, लेकिन ऐसे भी हमारे साथ प्यारे मित्र जुड़े हैं जिनको हमारी मेहनत लगता है कि अच्छी ही नहीं लगती है। हाँ, अगर अच्छी लगती है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक कर दो भाई, क्लास को दिल से लाइक कर दो। कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? वो है अपना प्यारा उत्तर प्रदेश। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर उत्तर प्रदेश, यानी यूपी, जिसका आप स्पेशल पढ़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश जो है शक्कर का कटोरा कहलाता है। अगला आपके सामने कि उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना, कृत्रिम मतलब जो गाइस बनाया जाता है रबड़। बताइए राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 95। लगभग कुछ ऐसे भी प्यारे मित्र होंगे जो गाजियाबाद से होंगे। गाजियाबाद बिल्कुल सही है भाई, गाजियाबाद जो बता रहे हैं ना ये बिल्कुल सही बता रहे हैं गाजियाबाद में। अगला आपके सामने कि उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है 96। मैंने आपको बताया था कि अगर आपको नौटंकी दिया जाएगा, नौटंकी, तो गाइस आप नौटंकी भी, लेकिन देखो नौटंकी और बिरहा गाइस आपको एक साथ नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पर प्रमुख लोकगीत आपसे पूछा गया है बिरहा। बिरहा जो है ये प्रमुख लोकगीत है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई? 97। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 97 का 1992, यानी कि उन्नीस सौ बानवे में उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना उन्नीस सौ बानवे में लागू की गई थी। अगला कि भारत में किस राज्य को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है? 98 भारत में किस राज्य को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है?
क्वेश्चन नंबर 98 का सही आंसर हो जाएगा, जो भी उत्तर प्रदेश बता रहे हैं गलत, सही आंसर होगा भाई पंजाब, ठीक है। ये मतलब नहीं है कि मैं अगर आपको UP GK स्पेशल पढ़ाना हो तो यूपी ही आपका सही आंसर होगा, नहीं, पंजाब बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर है। अगला आपके सामने है कि शांति शांत सॉरी शांत घाटी स्थित है, शांत घाटी कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर 99, शांत घाटी कहाँ स्थित है? सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा केरल में, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि मदुरै कहाँ है बताओ, मदुरै कहाँ है? मदुरै जो है ये कहाँ? यह क्वेश्चन आपसे बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में, बताइए। सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु में। मदुरै जो है भाई ये तमिलनाडु में है, ये आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, चलो वैसे कि निशान बन जाए। अरे जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, अगर दम है तो जियो वैसी कि मिसाल बन जाए। ये मोटिवेशन लाइन आपके लिए लिखी गई है ताकि आप गाइस इस क्लास को अंत तक देखते रहें, क्योंकि अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ तो आपका भी फर्ज बनता है कि अगर मैं आपके लिए एक परसेंट मेहनत करता हूँ तो आपका फर्ज बनता है कि आप उसे दो परसेंट मेहनत करें, दो गुना मेहनत करें, क्योंकि वर्दी आपको पहनना है, हम मैं आपके लिए जी जान लगा दूंगा आपको वर्दी पहनाने के लिए, याद रखिएगा। इसीलिए मैंने ये मोटिवेशन लाइन आपके लिए लिखी है कि काम करो वैसा कि पहचान बन जाए, चलो वैसे कि निशान बन जाए। अरे जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, कोई कहता है ना, अगर कोई कहेगा और भाई कैसे हो तो कहें कट रहा है, तो ऐसे तो नहीं है कि जिंदगी तो हर कोई काट, अरे कट रहा है तो तुम्हें मर जाना चाहिए, कोई मतलब नहीं है। अगर जिंदगी में कुछ करना है ना तो उस मुकाम को हासिल करो जो गाइस कोई भी नहीं कर सकता है। इसीलिए मोटिवेशन लाइन लिखी गई है कि काम करो वैसे कि पहचान बन जाए, चलो वैसे कि निशान बन जाए। अरे जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, अगर दम है तो जियो वैसी की मिसाल बन जाए। अब आइए हम बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन अगला कि भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखो यहाँ पर जो सही आंसर होगा बिल्कुल सही है, सही आंसर हो जाएगा लखनऊ में भाई। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत में ऊर्जा का सबसे अधिक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? भारत में ऊर्जा का सबसे अधिक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? 102, बिल्कुल सही है, कोयला। कोयला जो है भारत में ऊर्जा का सबसे अधिक महत्वपूर्ण स्रोत है। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी कोयला। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है या फिर किस दिन मनाया जाता है बताओ? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 103, 28 फरवरी। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है भाई, याद रखिएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। अगला कि भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी? तटरेखा, तटरेखा बात कर रहा है, बताओ राइट आंसर क्या होगा?
सही आंसर हो जाएगा इकसठ सौ किलोमीटर। इकसठ सौ किलोमीटर भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? इकसठ सौ किलोमीटर। करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? Option B. अगला कि भारत में समुद्री तटरेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? 105। भारत में समुद्री तटरेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि नौ, बिल्कुल सही आंसर होगा भाई। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक क्षेत्रफल वाली आम की प्रजाति है। खाए भी होंगे, बहुत आम खाते होंगे, बताओ। 106 खाओ तो उसे जानो भी कि आप कौन सा आम खा रहे हो, चौसा, सफेदा, लंगड़ा, दशहरी, कौन सा आम खा रहे हो बताओ। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक क्षेत्रफल वाली आम की प्रजाति कौन सी है? बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल सही है, दशहरी आम। दशहरी आम जो है ना, ये उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक पाई जाती है, सबसे अधिक इसका क्षेत्रफल ये है दशहरी आम का। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी दशहरी आम। ठीक है, दशहरी आम कौन कौन खाया है? मैंने तो खाया है भाई। अगला आपके सामने कि रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग, रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग 107 हथकरघा उद्योग। हथकरघा उद्योग बृहत्तम उद्योग वाला क्वेश्चन था ना, वही थोड़ा सा घुमाया गया है बस। सही आंसर हो जाएगा आपका हथकरघा उद्योग, जो भी ऑप्शन दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है। देखो मैं आपको बता दूं, जो भी क्वेश्चन आपको कठिन लगे, जो भी आपको टफ लगे, आप उसका स्क्रीनशॉट तुरंत ले लें। वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि मैं तेजी से पढ़ा रहा हूँ, क्वेश्चन काफी ज्यादा है। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 108 का बता रहे हैं कि ललितपुर में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा भाई, ललितपुर में है। ठीक है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला, उत्तर प्रदेश में सबसे बांध कौन सा है? मतलब ये हुआ गाइस कि यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 109 है, इसका मतलब ये हुआ कि उत्तर प्रदेश में जो गाइस बांध है, प्यारे भाई यहाँ पर टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा है। ठीक है, यहाँ पर गलती हो गई थी, बड़ा वो भी आयतन की दृष्टि से। बताओ उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा आपका रिहंद बांध। रिहंद बांध जो है ये उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा बांध है और इस रिहंद बांध को भाई गोविंद बल्लभ पंत सागर के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, अगला आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान चित्रकूट में नहीं है? चित्रकूट में नहीं है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है 110। सही आंसर हो जाएगा तपोवन। तपोवन जो है ये चित्रकूट में नहीं, तब ये कहाँ है बताओ? बिल्कुल ये कहाँ है? ये यूके यानी उत्तराखंड में है। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? क्वेश्चन नंबर 111 यानी 111।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क की स्थापना जहां की गई वो बताइए, मतलब जहां की गई तो कहां की गई? उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क की स्थापना बताओ। 112। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ग्रेटर नोएडा भाई, नोएडा नहीं ग्रेटर नोएडा। राइट आंसर क्या होगा? Option D greater Noida. अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है? निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल करेक्ट। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा है भाई। ऑप्शन बी जो है ना ये बिल्कुल सही आंसर होगा। उत्तर प्रदेश के किस शहर में महात्मा बुद्ध ने संघ में स्त्रियों की प्रव्रज्या की अनुमति दी थी? 114। संकिसा, यहाँ पर जो भी बता रहे हैं संकिसा बिल्कुल सही है। संकिसा में ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान कौन सा है? उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान कौन सा है? राइट आंसर होगा यहाँ पर कौशाम्बी। कौशाम्बी जो है ये आपका राइट आंसर होगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि उत्तर प्रदेश का नौचंदी मेला कहाँ पर लगता है? उत्तर प्रदेश का नौचंदी मेला कहाँ पर लगता है? बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 116 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि मेरठ में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 116 का मेरठ में बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक मेले किस स्थान पर, उत्तर प्रदेश में जो सबसे अधिक मेले हैं ना वो कहाँ पर लगते हैं? 117 राइट आंसर हो जाएगा मथुरा में भाई। श्री कृष्ण की जन्मस्थली मथुरा में सबसे अधिक मेले लगते हैं। मथुरा से जो भी छात्र होंगे, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन होंगे, मेले तो खूब घूमते होंगे, बहुत मजा आता है मेला में। हाँ, लेकिन मेला में घूमना भी कब? जब सिलेक्शन हो जाएगा तब, ज़्यादा मत घूमो। उत्तर प्रदेश में स्थित बरसाना का होली का उत्सव जो है ये किस नाम से प्रसिद्ध है? मतलब जो बरसाना में होली मनाई जाती है ये किस नाम से मनाई जाती है, किस नाम से जाने जाते हैं? हमारे यहाँ जैसे होली होती है ना, वैसे बरसाना में नहीं होती। हमारे यहाँ में कपड़े फाड़ होली और उसके बाद नाली में उसे हम ढकेलते हैं, मतलब बहुत खतरनाक होली होती है। तो देखो 118 का सही आंसर होएगा लठमार होली भाई। लठमार होली जो है ना
ये बरसाना में प्रसिद्ध है। राइट आंसर होगा भाई आपका ऑप्शन सी। अगला है कि संत वारिस अली शाह की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है? संत वारिस अली शाह की दरगाह, अली शाह की दरगाह कहा गया ना, आपको याद होगा। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर बाराबंकी। जो भी हमारे बता रहे हैं कि बाराबंकी बिल्कुल सही हो जाएगा। कुंभ के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? कुंभ के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? देखो कुंभ मेला जो है ना, ये उत्तर प्रदेश में कहाँ पर लगता है? कहाँ पर लगता है? बिल्कुल प्रयागराज में लगता है। तो कुंभ जो है ये उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है। और कुंभ के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है, ये आपसे पूछा गया है। नौचंदी मेला, कौन सा मेला? नौचंदी मेला, याद रखना। सी आंसर आपका राइट होगा, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। अगला
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्रसिद्ध कुंभ मेला निम्नलिखित में से किस नगर में नहीं लगता है? इसका आंसर देंगे कि प्रसिद्ध कुंभ मेला निम्नलिखित में से किस नगर में नहीं लगता है। देखिए नहीं बात कर रहा है, गलती नहीं करना, गलती नहीं करना, यहाँ पर नहीं बात कर रहा है, कोई भी गलती नहीं करेगा। क्वेश्चन नंबर 121 का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही है। देखो हरिद्वार में भी लगता है, प्रयागराज में भी लगता है, उज्जैन में भी लगता है, इसके अलावा नासिक में भी लगता है, याद रखिएगा। लेकिन वाराणसी में कुंभ मेला नहीं लगता है मित्र। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि स्वामी हरिदास जयंती का प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश के किस नगर में आयोजन किया जाता है? स्वामी हरिदास जयंती का प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश के किस नगर में आयोजन किया जाता है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर 122 का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि वृंदावन में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला है कि उत्तर प्रदेश में रामकथा संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर 123। अब आप यहाँ पर देखिए लिखा गया है राम कथा संग्रहालय और राम जी की जन्मभूमि कहाँ है? तो वो है अयोध्या में, तो इनका संग्रहालय भी अयोध्या में ही है भाई। राइट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे मित्र? अयोध्या, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की पूर्वी सीमा निम्नलिखित में से किससे, यहाँ पर किससे है, ठीक है, किससे मिलती है? पूर्वी सीमा बात कर रहा है, देखिए उत्तर प्रदेश की पूर्वी सीमा निम्नलिखित में से किससे मिलती है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर 126 का, 124, 124 का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं बिहार की, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिहार से मिलती है। ठीक है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश को कितने प्राकृतिक भागों में बांटा जा सकता है? उत्तर प्रदेश को कितने प्राकृतिक भागों में बांटा जा सकता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 125।
जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश को मुख्यतः प्राकृतिक भागों में दो भागों में बांटा जा सकता है। कितने भागों में? दो भागों में बांटा जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका, ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश की उत्तरी भाग को कौन से देश की सीमा स्पर्श करती है? देखो कौन से देश की सीमा स्पर्श करती है और उत्तरी भाग को आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर 126 का आंसर देंगे क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, हमारे सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। क्वेश्चन नंबर वन यानी कि 126 का सही आंसर हो जाएगा नेपाल, ठीक है, नेपाल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर किस नदी के किनारे स्थित है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि अयोध्या नगर जो है ये किस नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन नंबर 127 का राइट आंसर बताएंगे क्या हो जाएगा। फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या होगा। और अक्सर आप सभी लोग अयोध्या जरूर आए होंगे, तो बताइए अयोध्या आने के बाद आप सभी प्यारे भाई बहन किसमें स्नान करते हो? सरयू में ना, बिल्कुल सही है। अयोध्या जो है ये सरयू नदी के किनारे बसा है भाई। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना किस स्थान पर है? क्वेश्चन नंबर 128, उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना किस स्थान पर है? सही आंसर हो जाएगा मथुरा में। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए मथुरा में। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है? उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है? क्वेश्चन नंबर 129 बिल्कुल सही है, हमारे सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। जो भी बता रहे हैं कि खुर्जा, खुर्जा जो है ये चीनी मिट्टी के लिए प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है? देखो मैं आपको बता दूं, मैं जो गाइस एक्सप्लेन करने के लायक रहता है मैं उसका एक्सप्लेन कर देता हूं। हालांकि मैं अगर सारे ऑप्शन का ऑपरेशन करूंगा तो ऑपरेशन करने के कारण हमारी वीडियो लंबी होगी और मैं चाहता हूं कि मैं कम समय में आपके पूरे क्वेश्चन कवर कर सकूं, क्योंकि एक ही वीडियो में मुझे पूरा उत्तर प्रदेश कवर करना है। तो इसीलिए गाइस मैं ऑप्शन यहाँ पर डिटेल नहीं कर रहा हूँ। हालांकि मैं गाइस जब अलग से जो साढ़े सात बजे आपकी जीके प्लस साइंस की क्लास चलती है उसमें मैं आपका ऑपरेशन कर दूंगा, ठीक है, और ऑप्शन का ऑपरेशन, ठीक है। उत्तर प्रदेश में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? ये क्वेश्चन आप बताइए, राइट आंसर क्या होगा? 130 बिल्कुल सही है, हमारे सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। जो भी बता रहे हैं यहाँ पर नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र जो है यह प्रयागराज या फिर इलाहाबाद में है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 130 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि इलाहाबाद, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जिला कौन सा है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जिला कौन सा है? आलू सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में कहाँ पाया जाता है? 131।
तो देखो गाइस, आलू जो है ये सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? जहाँ पर महादेवी वर्मा का जन्म हुआ था। याद रखिएगा, महादेवी वर्मा जी का जन्म कहाँ हुआ था? फर्रुखाबाद में हुआ था मित्र। होलिका उत्सव के दिन, यानी कि होलिका के उत्सव के दिन हुआ था। और कहाँ पर? फर्रुखाबाद में। फर्रुखा जो है ये आलू का सबसे बड़ा उत्पादक जिला है, याद रखिएगा भाई। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चूड़ी उद्योग के लिए सबसे प्रसिद्ध है, जिसे सुहाग नगरी भी कहा जाता है? आपको पता होगा, बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। चूड़ी के उद्योग के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है और उसे सुहाग नगरी भी कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 132 बिल्कुल सही है, राइट आंसर हो जाएगा फिरोजाबाद। फिरोजाबाद जो है ये चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, इसीलिए फिरोजाबाद को सुहाग नगरी कहा जाता है, क्योंकि आपको पता होगा कि विवाह में चूड़ियाँ जो होती हैं ये शुभ मानी जाती हैं और गाइस ये सुहाग का प्रतीक भी है चूड़ियाँ, बैंगल्स, तो इसीलिए फिरोजाबाद जो है इसे सुहाग नगरी भी कहा जाता है। चूड़ी का उद्योग भी सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है फिरोजाबाद में ही। उत्तर प्रदेश में चलचित्र विभाग की स्थापना कब हुई थी? Question number one thirty three का आंसर देंगे कि उत्तर प्रदेश में चलचित्र विभाग की स्थापना कब हुई थी। क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि 1975 में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के सूचना केंद्र का मुख्यालय किस नगर में है? उत्तर प्रदेश के सूचना केंद्र का मुख्यालय किस नगर में है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 134 बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। जो भी बता रहे हैं यहाँ पर कि लखनऊ में सूचना केंद्र का मुख्यालय कहाँ होगा, तो राजधानी में ही होगा ना, बिल्कुल सही है, लखनऊ में। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि विश्व का सबसे बड़ा कुंभ मेला उत्तर प्रदेश के किस नगर में लगता है। हालांकि गाइस आप इसे जानते होंगे, बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन है, मैंने दोबारा रिपीट कर दिया है। तो इलाहाबाद या फिर प्रयागराज में, ठीक है। अगला कि उत्तर प्रदेश के राजकीय संग्रहालय मथुरा की स्थापना कहाँ हुई थी या फिर सॉरी कब हुई थी? तो, तो मथुरा में ही हुई थी। बताइए कि राजकीय संग्रहालय मथुरा की स्थापना कब हुई थी? क्वेश्चन नंबर 136 बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। 1874 में मित्र याद रखिएगा, 1874 में ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के राजकीय संग्रहालय लखनऊ की स्थापना कब हुई थी? वो तो गाइस राजकीय संग्रहालय मथुरा की हुई थी, अब बताइए कि लखनऊ की कब हुई थी। देखो यहाँ पर लखनऊ की अगर आपसे पूछा जाएगा तो याद रखिएगा इसका हुआ था अठारह में, ठीक है, अठारह में उत्तर प्रदेश के राजकीय संग्रहालय लखनऊ की स्थापना हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी। उत्तर प्रदेश के किस स्थान से घोषिता राम नामक बौद्ध विहार का पता लगा था?
उत्तर प्रदेश के किस स्थान से घोषिता राम नामक बौद्ध विहार का पता लगा था? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 138 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कौशाम्बी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी कौशाम्बी, ठीक है। जो भी बता रहे हैं ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस नगर में भारत का सबसे प्राचीन संग्रहालय स्थित है? उत्तर प्रदेश के किस नगर में भारत का सबसे प्राचीन संग्रहालय स्थित है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। सबसे प्राचीन संग्रहालय जो है ये कहाँ स्थित है? अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई बहन, राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ में, ठीक है। लखनऊ में सबसे प्राचीन संग्रहालय स्थित है, याद रखिएगा। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस नगर में दो पुरातत्व संग्रहालय स्थित है? दो पुरातत्व संग्रहालय बात कर रहा है, याद रखिएगा दो पुरातत्व संग्रहालय जो हैं वह कहाँ हैं? तो वह है वाराणसी में मित्र। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय प्रदेश में निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? देखो संग्रहालय से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने सारे संग्रहालय से संबंधित क्वेश्चन यहाँ पर ले लिए हैं। छोड़कर नहीं जाना है, बीच में कोई भी मित्र छोड़कर नहीं जाएगा, पूरी क्लास अटेंड करेगा, क्योंकि इस क्लास को देखने के बाद आप दोबारा UP GK कहीं मत देखिएगा, क्योंकि इस क्लास को देखने के बाद आपका सारा क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय प्रदेश में निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर 141 यानी कि 141 का कि लखनऊ में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपको, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में वृद्धावस्था पेंशन योजना का आरंभ किस वर्ष हुआ था? जो वृद्धावस्था पेंशन होती है ना, जब गाय से बूढ़े हो जाते हैं यानी कि बूढ़े हो जाते हैं, उसके बाद उनकी वृद्धावस्था पेंशन लागू की जाती है, तो वो कब लागू की गई थी ये बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा 142। दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन में। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 142 का दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में जवाहर रोजगार योजना कब हुआ? उत्तर प्रदेश में जवाहर रोजगार योजना का शुभारंभ कब हुआ? यह क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 143 का बता रहे हैं कि 1 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में, 1 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में सुनिश्चित रोजगार योजना का प्रारंभ कब हुआ? सुनिश्चित रोजगार योजना का प्रारंभ बात कर रहा है, याद रखिएगा क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 144, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 144 का कि उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में सुनिश्चित रोजगार योजना का शुभारंभ किया गया था। जो भी बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 144 का बी आंसर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश ने शिक्षित बेरोजगार नवयुवकों को रोजगार प्रदान करने हेतु कौन सी योजना चल रही है? देखो यहाँ पर गाइस बताया जा रहा है ना, रोजगार की योजना चल रही है, ऐसी योजना चल रही है फलानी धमाकी, ऐसा नहीं है भाई। अगर आप मेहनत करोगे ना तो गवर्नमेंट जॉब आपको मिल जाएगी, आपका सपना पूरा हो जाएगा वर्दी पहनने वाला, याद रखना।
तो बताओ, शिक्षित बेरोजगार नवयुवकों को रोजगार प्रदान करने हेतु कौन सी योजना चल रही है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 145 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि स्वरोजगार योजना। देखो ग्रामीण रोजगार योजना यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है, स्वरोजगार योजना, ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला, उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की खंडपीठ कहाँ है? उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की खंडपीठ कहाँ पर है? क्वेश्चन नंबर 146 का आंसर देंगे कि उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की खंडपीठ कहाँ है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि लखनऊ में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। लखनऊ में उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की खंडपीठ है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस का आंसर देंगे। देखो अगर आपसे ऊंचा बांध कहा जाएगा तो याद रखिएगा गाइस, जो उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध है वो क्या है, तो याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई बहन, रामगंगा बांध। रामगंगा बांध जो है ये उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध है, ठीक है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक कपड़ा मिले कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में, ओ यहाँ पर मध्य प्रदेश में लिखा गया है, ओ, वही उत्तर प्रदेश हम पढ़ रहे थे ना, देखिए नहीं। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक कपड़ा मिले कहाँ स्थित है? हालांकि मध्य प्रदेश है तो इसका हम आगे बढ़ते हैं। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 148 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि इंदौर में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला, उत्तर प्रदेश में वर्षा ऋतु में औसतन कितने प्रतिशत वर्षा होती है? उत्तर प्रदेश में वर्षा ऋतु में औसतन कितने प्रतिशत वर्षा होती है? याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास का सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, जो भी बता रहे हैं कि 75 से 80% के बीच, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, 75 से 80% के बीच वर्षा होती है वर्षा ऋतु में। अगला है आपके सामने कि भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक देश कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक प्रदेश कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 150 का बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 150 का फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 150 जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गन्ना उत्पादक में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में गंगा नदी जो है ये सबसे बड़ी नदी है, राइट आंसर हो जाएगा एक सौ इक्यावन नंबर का आपका ऑप्शन बी जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में है? लघु उद्योग यानी कि छोटे उद्योग किस नगर में है बताएंगे। देखो उत्तर प्रदेश का बृहत्तम उद्योग कौन सा है? हथकरघा उद्योग है। और सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि आगरा में, आगरा में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक सौ बावन नंबर का ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना की शुरुआत कब हुई? उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना की शुरुआत कब हुई? ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन का कि 18 जून 2002 को, 18 जून 2002 को किसान मित्र योजना की शुरुआत की गई। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन का 18 जून 2002। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है। उत्तर, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है। अब थोड़ा मुझे लगता है कि पानी पीना पड़ेगा क्योंकि गाइस कुछ क्वेश्चन मैं गलत ही बोल रहा हूँ। तो देखो उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कहाँ स्थित है? एक सौ चौवन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद या प्रयागराज में। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन का ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय कहाँ पर और कब स्थापित किया गया? उत्तर प्रदेश में प्रथम विश्वविद्यालय कहाँ पर और कब स्थापित किया गया? थोड़ा पानी पिए तब, ठीक है। हाँ तो बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय कहाँ पर और कब स्थापित किया गया। देखो कब अगर कहा जाएगा तो अठारह सौ सत्तासी में इलाहाबाद में, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश के प्रथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रकाशक कौन है? आप भी जाकर के पानी चाहे कुछ पी लीजिए क्योंकि गाइस हमारे बहुत क्वेश्चन अभी हैं, ठीक है, तो कुछ भी आप खा पी लीजिए क्योंकि मुझे बोलना पड़ता है ना तो बीच में गाइस गला सूख जाता है, इसकी वजह से नहीं मुझे जल्दी जल्दी पीना पड़ेगा। तो उत्तर प्रदेश के प्रथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रकाशक कौन थे? क्वेश्चन नंबर 126 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि पंडित मदन मोहन मालवीय, पंडित मदन मोहन मालवीय बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, पंडित मदन मोहन मालवीय। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। इसका आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा एक सौ सत्तावन। कौशाम्बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में समसपुर पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? उत्तर प्रदेश में समसपुर पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 128 का बता रहे हैं कि रायबरेली में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सबसे अधिक जनसंख्या वाली है? एक सौ उनसठ राइट आंसर हो जाएगा थारू जनजाति सबसे अधिक जनसंख्या वाली है। ना थकी अभी पैर ना अभी इम्तिहान हारी है, हौसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का, इसीलिए अभी सफर जारी है। थकना नहीं है, पूरी क्लास आपको देखना है, आपके अंदर जज्बा है, अगर आपके अंदर हौसला है तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि मैं आपको वर्दी दिलाकर रहूंगा, लेकिन आपको मेहनत करना पड़ेगा, बिना मेहनत के कुछ भी संभव नहीं है। ना थकी अभी पैर ना अभी हिम्मत हारी है, हौसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का, इसीलिए तो अभी सफर जारी है। और ये सफर तब तक जारी रहेगा
जब तक मैं एक वर्दीधारी ना बन जाऊँ, एक मैं वर्दी धारण ना कर लूँ, तब तक ये हमारा संघर्ष जारी रहेगा, तब तक हम लगातार और निरंतर प्रयत्न करते रहेंगे अपने सपने को पूरा करने के लिए। ये आप अपने मन में समझ लीजिएगा, जिस प्रकार मैंने आपको बताया है। पूरी क्लास अटेंड कीजिएगा, कोई भी फ्रेंड छोड़कर नहीं जाएगा। अगला कि उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? 160 नंबर बताएंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 160 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि लखनऊ में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा लखनऊ में। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी हॉकी से संबंधित है? उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी हॉकी से संबंधित है? हॉकी अपने उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश नहीं, अपने भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी, ठीक है। और जो गाइस उत्तर प्रदेश में हॉकी से कौन संबंधित है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। याद रखिएगा यहाँ पर जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि जमुना लाल शर्मा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान किस स्थान पर है? संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान, यहाँ पर गाइस जो संपूर्णानंद कारागार है ना, यहाँ पर गाइस जो जेल वार्डर होते हैं इनकी ट्रेनिंग करवाई जाती है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान किस स्थान पर है? याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई बहन, सही आंसर हो जाएगा लखनऊ में, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका लखनऊ में। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन लखनऊ बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला केंद्रीय कारागार उत्तर प्रदेश में कब और कहाँ स्थापित किया गया था? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि आगरा कारागार 1846 में, यानी उत्तर प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार यानी कि सेंट्रल जेल जो है वो कहाँ थी? तो वो आगरा में थी। और कब स्थापित किया गया? तो 1846 में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में पशुपालन विभाग की स्थापना कब की गई? बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर एक का बता रहे हैं कि 1944 में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी बता रहे हैं ऑप्शन सी 1944 में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में मत्स्य पालन का शुभारंभ कब किया गया? तो उत्तर प्रदेश में मत्स्य पालन का शुभारंभ कब किया गया, यह क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर 1944 में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ का ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा कुंभ मेला उत्तर प्रदेश, रिपीटेड क्वेश्चन है सॉरी। अगला है कि उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त की नियुक्ति कब से की गई? उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त की नियुक्ति कब से की गई?
सही आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सड़सठ का कि बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, सभी का आंसर सही है कि 14 सितंबर 1977 को। बी आंसर जो भी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 14 सितंबर 1977 को उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त की नियुक्ति की गई। ठीक है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर देंगे कि उत्तर प्रदेश में प्रथम विश्वविद्यालय कब और कहाँ स्थापित किया गया? लखनऊ में, मैंने आपको बताया, रिपीट हो गया वही बार बार, ये दो क्वेश्चन हो गया है ना, वो टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है कभी कभी गाइस, वही क्वेश्चन का नंबर बदल गया और टाइपिंग मिस्टेक हो गई। बताइए उत्तर निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा बड़ा स्थान है? बिल्कुल सही है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर का सिख बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन कहाँ स्थित है? बताइए। बताएँगे कि उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन कहाँ स्थित है? बिल्कुल सही है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन जो है ये कहाँ स्थित है? वाराणसी में। ऑप्शन बी जो बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने इसका आंसर दीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का परंपरागत उद्योग है? जो भी बता रहे हैं, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर चीनी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। परंपरागत उद्योग बात कर रहा है, गलती नहीं करेंगे, ठीक है। अगला, उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहाँ स्थित है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर का बता रहे हैं कि लखनऊ में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ तिहत्तर का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं ललितपुर में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आंवले का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? प्रतापगढ़ में गाइस आंवला सबसे ज़्यादा होता है और मुरब्बा भी वहीं पर सबसे ज़्यादा होगा, आंवले का मुरब्बा, ठीक है, खाए होंगे, मुझे बहुत पसंद है। तो आंवले का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला जो जिला है वो कौन सा है? प्रतापगढ़, याद रखिएगा। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला कि महर्षि वाल्मीकि आश्रम कहाँ पर स्थापित है? महर्षि वाल्मीकि आश्रम जो है कहाँ पर स्थापित है? क्वेश्चन नंबर 175 कहाँ स्थापित है? बिठूर में, ठीक है, कहाँ स्थापित है? बिठूर में। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिठूर में। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय दलहन शोध संस्थान जहाँ स्थित है वह जगह कौन सी है? सही आंसर हो जाएगा कानपुर में। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी दे बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश का मिर्जापुर नगर किस नदी के किनारे स्थित है?
मिर्जापुर जो है ये गंगा नदी के किनारे स्थित है, याद रखिएगा ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के उत्तरी भारत को कौन से देश की सीमा स्पर्श करती है? एक सौ अठहत्तर। देखो मैं रिपीट भी कर देता हूं क्वेश्चन, इसका एक ही कारण है, क्या है कि आपका रिवाइज भी होता रहे, ठीक है। नेपाल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। केन नदी उत्तर में किस नदी से आकर मिलती है? एक सौ उन्यासी, यमुना से, ऑप्शन डी। अगला है कि बेतवा नदी उत्तर प्रदेश के किस स्थान के निकट यमुना नदी से मिलती है? सही आंसर हो जाएगा हमीरपुर में, ऑप्शन बी। अगला, भारत की जलवायु कैसी है? इसका आंसर देंगे, ओ भारत कह रहे हैं सॉरी, उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यासी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गंगा और यमुना नदी का संगम उत्तर प्रदेश के किस नगर में होता है? मैंने इसलिए क्वेश्चन को रिपीट कर दिया है, हाँ मैंने लगभग कहा जाए तो पाँच छः क्वेश्चन को मैंने रिपीट किया है। इसका क्या कारण है? इसका ये कारण है कि आप उसे रिवाइज करते रहें, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है वही रिपीट किए गए हैं। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर एक सौ बयासी का बता रहे हैं कि गंगा और यमुना नदी का संगम जो है ये कहाँ है? इलाहाबाद या प्रयागराज में? इलाहाबाद या प्रयागराज में। करेक्ट आंसर क्या होगा आपको? ऑप्शन डी। अगला, उत्तर प्रदेश का मिर्जापुर नगर किस नदी के किनारे स्थित है? अभी अभी बताया गया एक सौ तिरासी का सही आंसर क्या बताया गया? गंगा, ऑप्शन ए, ठीक है। अगला, उत्तर प्रदेश में कौन सा नगर गोमती नदी के किनारे स्थित है? इसका आंसर देंगे। उत्तर प्रदेश में कौन सा नगर गोमती नदी के किनारे स्थित है? लखनऊ जो है ये गोमती नदी के किनारे स्थित है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हिंगवा झील उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? सही आंसर हो जाएगा वाराणसी में, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कृषि विभाग की स्थापना कब की गई? फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन, मैं इसी तरीके से आपके सारे क्वेश्चन अभी कंप्लीट करवा देता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 186 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि 1 मई 1920, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सैयद सलार मेला कहाँ लगता है? सैयद सालार मेला कहाँ लगता है? एक सौ सत्तासी बिल्कुल सही है, बहराइच में लगता है। बहराइच से हमारे कुछ मित्र बिलोंग भी करते होंगे। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ सतासी का बहराइच, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? सबसे ऊंचा बांध जो है उत्तर प्रदेश में कौन सा है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि रामगंगा बांध बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस नगर में खुसरो बाग स्थित है?
एक सौ नवासी। सही आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के किस नगर में खुसरो बाग पूछ रहा है ना, सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका इलाहाबाद, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उच्च न्यायालय प्रदेश के किस नगर में स्थित है? उच्च न्यायालय प्रदेश के किस नगर में स्थित है? फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर एक सौ नब्बे। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ नब्बे का इलाहाबाद में, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का उच्च शिक्षा निदेशालय कहाँ पर स्थित है? एक सौ इक्यानवे। सही आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में या प्रयागराज में। उत्तर प्रदेश का मेडिकल कॉलेज कहाँ पर स्थित है? एक सौ बानवे। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी लखनऊ में। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? उत्तर प्रदेश में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। Question number one ninety three. फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखो यहाँ पर उत्तर प्रदेश में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? डोंगरी बोली। डोंगरी बोली जो है उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित कृतियों में से कौन सी कृति उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध उपन्यासकार मुंशी प्रेमचंद की नहीं है? मुंशी प्रेमचंद की नहीं है बात कर रहा है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरानवे। गबन भी है, गोदान भी है, निर्मला भी है, चंद्रगुप्त जो है ये मुंशी प्रेमचंद्र नहीं बल्कि जयशंकर प्रसाद जी की है। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी चंद्रगुप्त। अगला है कि उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध दुधवा नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध दुधवा नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? क्वेश्चन नंबर एक सौ पंचानवे। मैंने रिपीट भी किए हैं जो क्वेश्चन गाइस, ये तो रिपीट नहीं है, लेकिन जो मैंने क्वेश्चन रिपीट किए हैं उसमें भी मैंने देखा है कि बच्चे गलत उसका आंसर दे रहे हैं। तो देखो जो रिपीट कर रहे हो दिमाग में रखिए, या फिर आप इस कान से सुनते हो, इसका आंख से देखते हो, भर दे उसे निका, उसे निकाल देते हो। नहीं, ऐसा नहीं है भाई, दिमाग में रखना होगा एग्जाम तक, ठीक है। एग्जाम नहीं, आपको अपने ज्ञान के लिए हर समय याद रखना चाहिए। दुधवा नेशनल पार्क जो है ये कहाँ है? लखीमपुर खीरी। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन ए, ठीक है, बिल्कुल सही है, एक सौ पंचानवे का ए, बिल्कुल सही, सभी का आंसर सही है। सारनाथ में किस सम्राट का प्रसिद्ध स्तंभ स्थित है? एक सौ छियानवे। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर एक सौ छियानवे का बता रहे हैं, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं अशोक, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गोस्वामी तुलसीदास जी की जन्मस्थली प्रदेश में कहाँ पर है? एक सौ सत्तानवे। बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि राजापुर में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गोस्वामी तुलसीदास जी की जन्मस्थली कहाँ पर है? राजापुर में। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भीतर गांव का प्रसिद्ध मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? भीतर गांव का प्रसिद्ध मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है?
जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठानवे का बता रहे हैं यहाँ पर कानपुर में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कानपुर में भीतर गांव का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी अभिनेत्री उत्तर प्रदेश से संबंधित है? बताएंगे कि कौन सी अभिनेत्री उत्तर प्रदेश से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर एक सौ निन्यानवे सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर कल्पना कार्तिक, मंदाकिनी, लीला मिश्रा। कल्पना कार्तिक, मंदाकिनी, लीला मिश्रा, ये सारी जो अभिनेत्रियां हैं ये उत्तर प्रदेश से ही हैं। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस कलाकार को फिल्मों में सबसे अधिक प्रसिद्धि मिली है? प्रसिद्धि गलत लिखा गया है, ठीक है, बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 200 का ऑप्शन नंबर बी बताने अमिताभ बच्चन, बहुत देखते होंगे डायलॉग इनका, बहुत आपको याद आ रहा होगा। डायलॉग बाद में याद करना, पहले क्वेश्चन अच्छे से याद कर लो क्योंकि एग्जाम में इनका डायलॉग काम नहीं आएगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस कलाकार को फिल्मों में सबसे अधिक प्रसिद्धि मिली? अमिताभ बच्चन को, ऑप्शन बी अमिताभ बच्चन, ठीक है। अगला काफी परिचित होंगे, जिंदगी की हर घड़ी गमों के साये में गुजर जाएगी जब तुम्हें अपनी जिंदगी में पढ़ाई की कमी नजर आएगी। ये मोटिवेशन लाइन मैंने आपके लिए लिखा है, इसका क्या कारण है खुद समझ सकते हैं, एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आप दिमाग लगाइए कि क्या करना है आपको। आपके सामने बुक यहाँ पर रखी गई है, बुक को पढ़ करके अपने जीवन में सफलता पानी है। जो आपका टारगेट है वर्दी, जो आपके लक्ष्य है, जो आपकी गाइस आंखों में गड़ रहा है ना, वही दिमाग में रखिएगा, मतलब आपकी प्यारी वर्दी। उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? 201 नंबर तराई क्षेत्र में, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति द्वारा ग्राम देवी की पूजा की जाती है? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। तो बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा कि उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति द्वारा ग्राम देवी की पूजा की जाती है। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 202 का। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि बुक्सा जनजाति द्वारा, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की ब्रज क्षेत्र का प्रसिद्ध लोकगीत कौन सा है? 203 नंबर। ब्रज क्षेत्र का अगर आपसे कहा जाएगा तो याद रखिएगा रसिया आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। गुप्त गोदावरी नामक दर्शनीय स्थल प्रदेश में कहाँ पर है? गुप्त गोदावरी नामक दर्शनीय स्थल प्रदेश में कहाँ पर है? 204 नंबर। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि चित्रकूट में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा चित्रकूट में। अगला है कि वे, वेणी माधव मंदिर प्रदेश के किस जिले में है? वेणी माधव मंदिर प्रदेश के किस जिले में है?
सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 205 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं बेड़ी माधव मंदिर जो है ये इलाहाबाद में है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गोललेश्वर का प्रसिद्ध मंदिर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? गोललेश्वर का प्रसिद्ध मंदिर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 206 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि जालौन में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्व प्रसिद्ध श्री राम मंदिर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? बताएंगे विश्व प्रसिद्ध श्री राम मंदिर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी अयोध्या में। ला, लाडली का मंदिर, लाडली का मंदिर प्रदेश के किस जिले में है? बताएंगे क्वेश्चन नंबर 208। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी मथुरा में। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सर्पदेव नागबसु का प्राचीन मंदिर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? देखो मंदिर से संबंधित सारे क्वेश्चन मैंने ले लिए हैं, ठीक है, जितने भी मंदिर से संबंधित हैं आपके पूछे जा सकते हैं, मैंने सारे क्वेश्चन को ले लिया है। सर्पदेव नागबसु का प्रसिद्ध मंदिर प्रदेश के किस जिले में है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में, ऑप्शन सी। अगला है कि बटुकेश्वर मंदिर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? बट, बटेश्वर नाथ, बटेश्वर नाथ मंदिर जो है ये प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 210 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि आगरा में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे है पूछा गया है कि प्रसिद्ध चंद्रिका, चंद्रिका देवी मंदिर जो है प्रदेश के किस जिले में है? प्रसिद्ध चंद्रिका देवी का मंदिर प्रदेश के किस जिले में है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर लखनऊ में। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन लखनऊ बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया क्वेश्चन नंबर 212 कि प्रसिद्ध संगीताचार्य तानसेन के गुरु कौन थे? प्रसिद्ध संगीताचार्य तानसेन के गुरु कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 212 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि स्वामी हरिदास, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर देंगे कि उत्तर प्रदेश के किस शासक ने प्रसिद्ध ख्याल राग का सृजन किया था? देखो आप फटाफट आंसर दीजिए, अगर मैं आपको ऑप्शन आंसर देने के लिए 5-6 सेकंड का समय दूंगा तो वीडियो लंबी होगी, कोई फायदा नहीं होगा। फटाफट आंसर दीजिए, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। उत्तर प्रदेश के किस शासक ने प्रसिद्ध ख्याल राग का सृजन किया था? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 213 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि सुल्तान हुसैन सरकी, जो भी बता रहे हैं सुल्तान हुसैन सरकी, बिल्कुल सही आंसर होगा। हुमायूं मस्जिद का कारीगर कौन था? हुमायूं मस्जिद का कारीगर कौन था? बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी बता रहे हैं कि अल मसूद, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। 214 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है कि नाग भिक्षु पूजा का रिवाज किस जनजाति में प्रचलित है? नाग भिक्षु पूजा का रिवाज किस जनजाति में प्रचलित है? फटाफट आंसर देंगे।
क्वेश्चन नंबर 215 का जो भी इसका बता रहे हैं राइट आंसर कि खरवार जनजाति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं खरवार जनजाति बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि लठमरवा भोज किस जनजाति में प्रचलित है? लठमरवा भोज किस जनजाति में प्रचलित है? सही आंसर हो जाएगा थारू जनजाति में, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बजहर नामक त्योहार किस जनजाति में लोकप्रिय है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि थारू जनजाति में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस जिले में राधा स्वामी मठ का प्रमुख केंद्र दयालबाग स्थित है? अगर मैं आपसे रिक्वेस्ट करने के बावजूद भी फिर से बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि एक बार आप सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक जरूर कर देंगे, तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक जरूर कर देंगे, क्योंकि बड़ी मेहनत लगती है हम आपके लिए। देखो मैंने इतना बोला है, 218 क्वेश्चन पर पहुंच गए हैं, एनर्जी मेरी खत्म होती जा रही है, फिर भी हमारे अंदर जज्बा है। किसके कारण? आपके लिए। किसका कारण है? वर्दी जो आपको पहनाना है। तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में राधा स्वामी मठ का प्रमुख केंद्र दयालबाग स्थित है? हाँ फटाफट लाइक कर दीजिए सभी लोग। राइट आंसर हो जाएगा 218 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि आगरा में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि शुक्रताल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? शुक्रताल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सही आंसर हो जाएगा मुजफ्फरनगर में, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अकबर ने फतेहपुर सीक-, सीकरी है यहाँ पर, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, सीकरी को अपनी राजधानी कब बनाया था? राइट आंसर हो जाएगा 1574 में, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध गद्यकार आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी प्रदेश के किस जिले के रहने वाले थे? 221। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि प्रसिद्ध गद्यकार आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जो थे ये प्रदेश के उन्नाव जिले से संबंधित हैं। जो भी बता रहे हैं ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, उन्नाव जिला। प्रसिद्ध उपन्यासकार वृंदावन, वृंदावन लाल वर्मा उत्तर प्रदेश में कहाँ के रहने वाले थे? वृंदावन लाल वर्मा उत्तर प्रदेश के कहाँ के रहने वाले थे बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 222। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 222 का बता रहे हैं झांसी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस आदि कवि ने प्रसिद्ध ग्रंथ रामायण की रचना की थी? रामायण की रचना किसने की थी? वो उत्तर प्रदेश के ही आदि कवि थे। 223 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं वाल्मीकि, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस कवि ने ब्रजभाषा के काव्य की रचना नहीं की है? नहीं की है, ध्यान दीजिएगा, नहीं बात कर रहा है 224।
भारत के द्वारा नहीं की गई। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर उर्दू के प्रसिद्ध शायर गालिब का जन्म स्थान है? क्वेश्चन नंबर 225 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं आगरा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगरा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी प्रदेश में कहाँ पर स्थित है बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 226 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 226 का बता रहे हैं कि सहारनपुर में, सहारन है यहाँ पर, ठीक है, सहारनपुर लिखा गया है, सहारनपुर, ठीक है, सहारनपुर जो भी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 226 का ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? देखो टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, इसका कारण क्या है, बहुत क्वेश्चन कर ले, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन टाइप करने थे ना, और गाइस बड़ी मेहनत लगी है। लगभग मैं एक डेढ़ हफ्ते से इसके लिए तैयारी कर रहा था, क्योंकि मुझे पता था कि 10 फरवरी खास होगा, यूपी जी के खल्लास होगा, आपका जो टारगेट है वर्दी उसे मुझे दिलाना है ना, इसीलिए मैं दिन रात एक करके आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ। उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 227 का कि झांसी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? अभी मैंने आपको बताया था ना, हाँ बिल्कुल इलाहाबाद विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय है। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में किस नगर में स्थित है? संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 229 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि वाराणसी में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे है कि उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध खिलाड़ी ध्यानचंद्र किस खेल से संबंधित हैं? देखो उत्तर प्रदेश के जो प्रसिद्ध खिलाड़ी ध्यानचंद्र जो थे ये हॉकी से संबंधित हैं, याद रखिएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हॉकी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आचार्य नरेंद्र देव बौद्ध विद्या संस्थान उत्तर प्रदेश के किस नगर में है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 231 सही आंसर हो जाएगा फैजाबाद। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं फैजाबाद बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। श्रीमती अनार देवी खंडेलवाल महिला पॉलिटेक्निक प्रदेश के किस नगर में है? श्रीमती अनार देवी खंडेलवाल महिला पॉलिटेक्निक प्रदेश के किस नगर में है? सही आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन 232 का बता रहे हैं कि मथुरा में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी आनंद शुक्ला का संबंध किस खेल से है? क्वेश्चन नंबर 233 का सही आंसर हो जाएगा क्रिकेट से, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नेता भारत का राष्ट्रपति बना? बताएंगे उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नेता भारत का राष्ट्रपति बना?
जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ चौंतीस, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ चौंतीस का बता रहे हैं यहाँ पर फर्रुखदीन अली अहमद, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा फर्रुखदीन अली अहमद, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश वार्षिकी का प्रकाशन प्रदेश के किस नगर से होता है? क्वेश्चन नंबर 235 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि लखनऊ से, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं एक बार सभी प्यारे भाई बहन जो भी चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। एक बार क्लास को सभी प्यारे भाई बहन लाइक जरूर कर देंगे। क्लास में कम से कम लाइक की संख्या 500 प्लस होनी चाहिए। बड़ी मेहनत लगी है। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगला, उत्तर प्रदेश में एल्यूमिनियम उद्योग की दृष्टि से कौन सा जिला अग्रणी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मिर्जापुर, बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है? 238 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा खुर्जा, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। रेशमा और जरी के लिए प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर उनतालीस का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे वाराणसी, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में बेंत व बांस की बनी कलात्मक वस्तुओं का निर्माण होता है? उत्तर प्रदेश के किस जिले में बेंत व बांस की बनी कलात्मक वस्तुओं का निर्माण होता है? राइट आंसर हो जाएगा बरेली, बिल्कुल राइट आंसर होगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो सौ इकतालीस है कि मेरठ जिले में कृषि उपकरणों का प्रमुख केंद्र कौन सा है? मेरठ जिले में कृषि उपकरणों का प्रमुख केंद्र कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 241 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि बड़ौत, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश में गन्ना उत्पादन की दृष्टि से, भारत में गन्ना उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि प्रथम स्थान है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश मिर्जा नगर की हस्तशिल्प उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। देखो मैं आपको बता दूं कि मैंने जो क्वेश्चन रिपीट किए हैं ना, उसके गाइस मैंने जो लैंग्वेज है उसे बदल दिया है। हर बार मैंने लैंग्वेज को बदल दिया है ताकि आप ये मत समझिए कि बिल्कुल वही क्वेश्चन टाइप कर दिया गया है।
क्योंकि गाइस मैंने वही क्वेश्चन रिपीट किए हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं, जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश मिर्जापुर नगर, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर नगर जो है ये किस हस्तशिल्प उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? सही आंसर हो जाएगा 243 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 243 का बता रहे हैं कालीन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का फिरोजाबाद नगर किस उद्योग का प्रमुख केंद्र है? बताएंगे 244 का सही आंसर क्या हो जाएगा। चूड़ी उद्योग यानी कि सुहाग नगरी फिरोजाबाद को ही कहा जाता है, मैंने आपको बताया ही, चूड़ी उद्योग आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि गाजियाबाद में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा गाजियाबाद आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तेल शोधक कारखाना प्रदेश के किस नगर में स्थित है? 246 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मथुरा में। अगला है कि कृत्रिम अंग निर्माण निगम उत्तर प्रदेश के किस नगर में है? कृत्रिम अंग निर्माण निगम उत्तर प्रदेश के किस नगर में है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 247 का बता रहे हैं कानपुर में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कानपुर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस नगर में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड स्थित है? लिमिटेड है यहाँ पर, लिमिटेड नहीं लिमिटेड है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के किस नगर में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 248 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि जगदीश जगदीशपुर में, ठीक है, यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन ए। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री प्रदेश के किस नगर में स्थित है? झांसी में स्थित है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास का झांसी बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रदेश के मेरठ जिले में कौन सा अभ्यारण्य स्थित है? उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में कौन सा अभ्यारण्य स्थित है? क्वेश्चन नंबर ढाई सौ का जो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ पचास का बता रहे हैं मेरठ जिले में कौन सा अभ्यारण्य स्थित है, बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं रानीपुर अभ्यारण्य, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। अगला दो सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में कौन सा अभ्यारण्य स्थित है? दो सौ इक्यावन बताएंगे। राइट आंसर जो हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यावन का बता रहे हैं कि चंद्रप्रभा अभ्यारण्य, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की उन्नाव जिले में कौन सा अभ्यारण्य स्थित है? दो सौ बावन नंबर बताएंगे। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा नगर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? नहीं है बात कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, नहीं बात कर रहा है, बताएंगे राइट आंसर क्या होगा।
तो देखो गाइस यहाँ पर गंगा नदी के किनारे कौन स्थित नहीं है, ये बात आपसे कह रहा ना। राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ। लखनऊ जो है ये गंगा नदी नहीं बल्कि गोमती नदी के किनारे स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है। अगला है कि उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदी गंगा किन नदियों के मिलने से बनी है? राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पर देखो गाइस यहाँ पर जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है प्रमुख नदी गंगा जो है ये किन दोनों पर मिलन होता है ये पूछा जाना चाहिए, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो सौ चौवन का जो भी बता रहे हैं गाजीपुर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से गलत जोड़ा बताइए, बताएँगे गलत जोड़ा इसमें कौन सा है। क्वेश्चन नंबर दो सौ पचपन, सिगरेट उद्योग आगरा में नहीं है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दो सौ छप्पन नंबर है कि निम्नलिखित में से प्रदेश के किस नगर में उर्वरक कारखाना स्थित है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ छप्पन का यहाँ पर बता रहे हैं कि गोरखपुर में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उर्वरक कारखाना जो है ये कहाँ है? गोरखपुर में। दो सौ छप्पन नंबर का ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जिले में भारत सरकार का निम्न में से कौन सा स्थान नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फाउंड्री फोर्सेज नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में आयुध उपस-, उपसकर कारखाना किस स्थान पर है? क्वेश्चन नंबर दो सौ अट्ठावन का राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं हजरतपुर में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में सरकारी क्षेत्र का संस्थान यूपी का किस क्षेत्र में कार्य करता है? क्वेश्चन नंबर दो सौ उनसठ का सही आंसर हो जाएगा हथकरघा निर्मित वस्त्रों की बिक्री में। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनसठ का ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वस्त्र अनुसंधान एवं प्रशिक्षण हेतु वस्त्र निर्माण केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो सौ साठ का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कानपुर में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि ऊनी वस्त्रों का निर्माण करने वाली प्रसिद्ध मील लाल इमली प्रदेश के किस नगर में है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर कानपुर में, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में जूट की मिलें कहाँ पर हैं? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कानपुर व सहजनवा में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान प्रदेश के कानपुर नगर में स्थित नहीं है? देखो गाइस मैंने सारे क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट ही लिए हैं, प्लीज क्लास के अंत तक सभी प्यारे भाई बहन जरूर बने रहेंगे। राइट आंसर हो जाएगा दो, जो गाइस क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरसठ है इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फाउंड्री फोर्स, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान लखनऊ में स्थित नहीं है?
राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर Bharatiya electronics limited, Bharat electronics limited नहीं है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर लकड़ी व फर्नीचर उद्योग का प्रमुख केंद्र नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो सौ पैंसठ का। यहाँ पर जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर अलीगढ़ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अलीगढ़ जो है लकड़ी नहीं बल्कि ताला के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के में कांच के कारखाना के लिए प्रसिद्ध नहीं है? दो सौ छियासठ बिल्कुल सही है, मथुरा यहाँ पर प्रसिद्ध नहीं होगा। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिरोजाबाद तो होगा ही, सासनी बाजोई भी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? दो सौ सड़सठ बिल्कुल सही है, आगरा में चाकू व कैंची नहीं गाइस। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? यहाँ पर भी गलत आपसे पूछ रहा है। राइट आंसर हो जाएगा बेंत व छड़िया वाराणसी में नहीं। राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन डी। अगला, उत्तर प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक केंद्रों में से कौन सा नगर प्रथम स्थान पर है? औद्योगिक केंद्रों में से कौन सा नगर प्रथम स्थान पर है? दो सौ उनहत्तर। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर कानपुर में। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं कानपुर में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चमड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? चमड़ा उद्योग के लिए कौन सा नगर प्रसिद्ध है? यह क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। फटाफट राइट आंसर बता देंगे क्या हो जाएगा।
राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आगरा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं आगरा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका। ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के नगरों में से कैंची व खेल के सामान के निर्माण कार्य में कौन सा नगर आगे है? जैसा कि यहाँ पर आपने देखा था ना, यहाँ पर ये कैंची वाला कहाँ गया, आ, ये देखिए यहाँ पर गए दो सौ सड़सठ में हमारा कैंची वाला ही आगरा में चाकू व कैंची नहीं था। तो अब आप बताएंगे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, कहाँ गया क्वेश्चन, हाँ बताओ राइट आंसर क्या होगा, फटाफट आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर दो सौ इकहत्तर। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ इकहत्तर का बता रहे हैं मेरठ, बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे है कि उत्तर प्रदेश का मुरादाबाद नगर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर दो सौ बहत्तर।
राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि पीतल के बर्तन के उद्योग के लिए, पीतल के बर्तन के उद्योग के लिए राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि नक्काशीदार लकड़ी का सामान उत्तर प्रदेश के किस नगर का प्रमुख हस्तशिल्प उद्योग है? दो सौ तिहत्तर। और जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ तिहत्तर का बता रहे हैं यहाँ पर सहारनपुर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। संगमरमर के सामान के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन सी आगरा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, आगरा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर चीनी मिल नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा 275 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर बिल्कुल सही। हस्तिनापुर जो है चीनी के लिए, चीनी मिल हस्तिनापुर में नहीं है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस जिले में पान मसाले का उत्पादन प्रमुख रूप से होता है? दो सौ छिहत्तर। पान मसाले का उत्पादन प्रमुख रूप से होता है, दो सौ छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बताने कानपुर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बी रुधिर वर्ग के रोगी को किन वर्ग के दाताओं को रक्त दे सकते हैं? बी रुधिर वर्ग के रोगियों, रोगी को किन वर्ग के दाताओं को रक्त, मतलब ये हुआ कि बी रुधिर वर्ग का अगर कोई रोगी है तो वह किस वर्ग के दाताओं को अपना रक्त दे सकता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है, बिल्कुल सही है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर सत्तर, दो सौ सत्तर का बता रहे हैं कि ओ और बी, क्योंकि ओ जो है ये गाइस क्या है, सर्वदाता है, ठीक है, और ए बी क्या है, सर्वग्राही है, तो ओ और बी तो है ही, तो बी अगर मिलेगा तो दे ही देंगे, तो ओ एंड बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पिता ए रुधिर वर्ग और माता बी वर्ग की हो तो संतानें कौन सी वर्ग की होंगी? यानी पिताजी जो हैं वो ए रुधिर वर्ग के हैं और माताजी हैं बी रुधिर वर्ग की, तो जो संतान होगी, बच्चे होंगे, वह कौन से वर्ग के होंगे? दो सौ अठहत्तर बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 278 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, ए बी, ओ, इनमें से कोई, यानी कि चारों हो सकते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा चारों। खच्चर किसकी वर्ण संकर संतान होती है? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। घोड़ी और गधे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा लक्षण लिंग संलग्न नहीं है?
राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि सिकल एनीमिया, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि एक रंजकहीन पुरुष सामान्य स्त्री से विवाह करता है और इनकी संतानें आधी सामान्य व आधी रंजकहीन होती हैं तो स्त्री है कैसी? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। दो सौ इक्यासी बिल्कुल सही है जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि हिट्रोजाइगस, हिट्रोजाइगस सामान्य, बिल्कुल सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूत आरएनए में अनुलेखित आनुवांशिक सूचना का प्रोटीन के रूप में अनुवाद होता है किनके द्वारा या फिर किन पर? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ बयासी का बता रहे हैं कि राइबोसोम पर ए आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के परिवहन के साधनों में सबसे अधिक लोकप्रिय साधन कौन सा है? दो सौ तिरासी का बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरासी का बता रहे हैं कि सड़क परिवहन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर ग्रांड ट्रंक रोड यानी कि जीटी रोड के अंतर्गत नहीं आता? नहीं आता है बात कर रहा है, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरासी राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर लखनऊ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, गलती नहीं करना मित्र, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश राजकीय बसों को राज्य सड़क परिवहन निगम के अंतर्गत कब लागू किया गया? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। दो सौ पचासी जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ पचासी का बता रहे हैं कि एक जून उन्नीस सौ बहत्तर को ऑप्शन ए जो बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के इनमें से कौन से नगर में ग्रांड ट्रंक रोड स्थित है? उत्तर प्रदेश के इनमें से कौन से नगर ग्रांड ट्रंक रोड पर स्थित है? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ छियासी का बता रहे हैं अलीगढ़ बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देश की सबसे लंबी सड़क राजमार्ग संख्या सेवन यानी कि जो एन एच सेवन, ठीक है, एन एच सेवन उत्तर प्रदेश के किस नगर से शुरू होती है? दो सौ सतासी जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं वाराणसी से, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श नहीं करता है? इनमें से कौन सा प्रदेश उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श नहीं करता है? बोलते बोलते गाइस गला सूख गया है, सर दर्द करने लगा है, फिर भी मैंने सोचा है कि सारे क्वेश्चन को आपके कवर कर दूंगा। निश्चिंत रहिए, अगर आपके अंदर हौसला है, अगर आपके अंदर जज्बा है तो आपको वर्दी मिल जाएगी। हालांकि गाइस मैं आपके लिए पूरी कोशिश कर रहा हूँ आपको वर्दी दिलाने के लिए, हमारी यही कोशिश है कि आप सबको वर्दी मिल जाए।
तो कौन सा प्रदेश उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श नहीं करता है, ये बात कर रहा है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, अट्ठासी, हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। पंजाब जो है ये गाइस स्पर्श नहीं करेगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश में भारतीय रेलवे के किस जोन का सबसे अधिक विस्तार है? प्रदेश में भारतीय रेलवे के किस जोन का सबसे अधिक विस्तार है? राइट आंसर हो जाएगा उत्तर रेलवे का। जब उत्तर प्रदेश है तो उत्तर रेलवे का ही होगा ना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, उत्तर रेलवे। अगला है कि बमरौली हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? बमरौली हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, नब्बे, ठीक है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि बरेली में, बमरौली तो बरेली होगा ना, हाँ बिल्कुल ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि अमौसी हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस जिले में स्थित है? दो सौ बानवे। अमौसी हवाई अड्डा कहाँ है? लखनऊ में है, ऑप्शन डी आप।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश ने अपने घरेलू व्यावसायिक उड़ान के शुभारंभ कब किए? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरानवे का। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं बिल्कुल सही है, लगभग सभी का आंसर सही आ रहा है, बहुत अच्छा आंसर है। राइट आंसर हो जाएगा तेईस अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 94 का ऑप्शन ए बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में दूरसंचार का आरंभ कब हुआ? राइट आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो सौ पंचानवे का वो हो जाएगा यहाँ पर जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि मार्च अठारह सौ चौवन में, डी आंसर जो भी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? खेरिया लखनऊ में नहीं है, अमौसी अमौसी हवाई अड्डा जो है ये लखनऊ में है, और लेकिन यहाँ पर आगरा बताया गया तो ये गलत हो जाएगा। खेरिया भी गाइस यहाँ पर गलत हो जाएगा, लेकिन चकेरी हवाई अड्डा कानपुर में है, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज प्रदेश के निम्नलिखित में से किन नगरों में है? दो सौ सत्तानवे का आंसर देंगे। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्तानवे का आंसर बता रहे हैं, option number C Naini Allahabad Raebareli बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के परिवहन के साधनों में सबसे अधिक लोकप्रिय साधन कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश के परिवहन के साधनों में सबसे अधिक लोकप्रिय साधन जो है यह है सड़क परिवहन। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
Air force triple school Uttar Pradesh में कहाँ है? अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक ज़रूर कर देंगे। एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक ज़रूर कर देंगे। क्वेश्चन नंबर दो सौ निन्यानवे का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं गोरखपुर में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किन नगरों के मध्य टेलीग्राफ द्वारा सबसे पहले संदेश भेजकर प्रदेश में दूरसंचार सेवा का आरंभ हुआ? बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पर जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ का बता रहे हैं कि आगरा और कलकत्ता, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हर घड़ी गमों के साये में गुजर जाएगी जिंदगी जब तुम्हें अपनी जिंदगी में पढ़ाई की कमी नजर आएगी। ये मोटिवेशन लाइन आपके लिए लिखी गई है कि हर घड़ी गमों के साये में गुजर जाएगी जब तुम्हें अपनी ज़िंदगी में पढ़ाई की कमी नजर आएगी। अब आप इसे खुद समझिए कि इसका मतलब क्या है, बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब आप छोटे बच्चे नहीं रह गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित में से किन नदियों में जल परिवहन की व्यवस्था है? बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 301 का बता रहे हैं गंगा यमुना, गंगा घाघरा, घाघरा गोमती। देखो यहाँ पर ये जो गाइस नदियां बताई गई हैं इनमें सभी में परिवहन की व्यवस्था है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में समाज कल्याण विभाग की स्थापना कब की गई, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 302 का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हो फरवरी 1955 में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर नेत्रहीनों का विद्यालय नहीं है? नहीं है बात करा है, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर 303। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं आगरा में, बिल्कुल सही है, आगरा में कोई नेत्रहीन विद्यालय नहीं है। करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए आगरा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश के किन दो नगरों में मानसिक रूप से अविकसित बच्चों के लिए विद्यालय स्थित है? ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, आप याद रखिएगा क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 304 का बता रहे हैं लखनऊ व इलाहाबाद में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल लॉक आंसर हो जाएगा। सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश में वृद्ध व आसक्त महिलाओं व पुरुषों के लिए निम्नलिखित जिलों में से किसमें आवासीय गृह की व्यवस्था है? राइट आंसर जो हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 305 का बता रहे हैं कि वाराणसी और लखनऊ दोनों में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका दोनों, यानी कि ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में भिक्षावृत्ति प्रतिरोध अधिनियम कब लागू किया गया?
इसी प्रकार क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, याद रखिएगा। राइट आंसर हो जाएगा 1975 में, ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में भूतपूर्व सैनिक कल्याण निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? क्वेश्चन नंबर 307 का सही आंसर हो जाएगा 15 अगस्त उन्नीस सौ नवासी में। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में महिला कल्याण निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 308 का मार्च 1988 में। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में विधवा से विवाह करने पर दंपति को पुरस्कार देने की योजना कब से चलाई गई? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 309 का उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में दहेज प्रथा से पीड़ित महिलाओं को आर्थिक सहायता देने हेतु योजना का आरंभ कब हुआ? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 310 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे से, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में जीरो से छः वर्ष की आयु के निराश्रित व परित्यक्त बच्चों को आश्रय देने हेतु पोषण गृह किस नगर में है? सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के शिशु सदनों में कितने वर्ष के बच्चों को रखा जाता है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 312 का बता रहे हैं, जन्म से लेकर छह वर्ष तक, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से कहां पर शिशु सदन नहीं है? ध्यान दीजिएगा गाइस, आप पूरी क्लास अटेंड कीजिएगा। इसको देखने के बाद मैं आपको बता दूं कि आपको कहीं भी कोई भी क्वेश्चन देखने की जरूरत नहीं है। हालांकि मैं कोशिश करूंगा इसको खत्म करने के बाद मैं एक दिन आपको वन लाइनर लेकर आने वाला हूं, ठीक है। वन लाइनर आपका पूरा UP GK आने वाला है, ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो। जो गाइस इसमें थोड़ी बहुत कसर रह जाती है वो आपकी कुछ भी ना रहो, ठीक है। तो देखो उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से कहाँ पर शिशु सदन नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 313 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बताने मुजफ्फरनगर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मुजफ्फरनगर में शिशु सदन नहीं है। अगला है कि रिवॉल्विंग फंड फाउंडेशन की व्यवस्था किस प्रकार की महिलाओं के लिए की गई है? रिवॉल्विंग फंड फाउंडेशन की व्यवस्था किस प्रकार की महिलाओं के लिए किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा तलाकशुदा मुस्लिम महिलाओं के लिए। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि संपूर्ण देश में 14 नवंबर किस रूप में मनाया जाता है? यानी 14 नवंबर किस रूप में मनाया जाता है, आप इसका आंसर दीजिए। प्यारे भाइयों, मैं आप सभी से दिल से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो आप प्लीज़ एक बार क्लास को लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने मित्रों तक इस क्लास को शेयर भी कर दीजिएगा।
राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में पूरक रोजगार के रूप में कौन सी योजना चलाई जा रही है? बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में पूरक रोजगार के रूप में कौन सी योजना चलाई जा रही है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 316 का यहाँ पर बता रहे हैं बिल्कुल सही, लगभग लगभग सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। राष्ट्रीय ग्राम रोजगार योजना, ऑप्शन सी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के औद्योगिकरण व रोजगार कार्यक्रमों के विकास हेतु किस पंचवर्षीय योजना में प्रभाव प्रयास किए गए? इसका आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर 317 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही है, लगभग सभी का आंसर सही आ रहा है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दूसरी पंचवर्षीय योजना में, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरी पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली थी? 1956 से 1961 तक, याद रखिएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश के सेवा योजना कार्यालय बेरोजगारों को रोजगार दिलाने के लिए अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन से कार्य करते हैं? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 318 का कि विकास लघु उद्योग धंधों की स्थापना, ग्रामीण स्वास्थ्य सेवाओं का क्रियान्वयन, कृषि सेवाओं का, यानी कि इनमें सभी का गाइस कार्य किया जाता है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश की विशेष केंद्रीय योजना यानी कि इनोवेटिव स्कीम अन्य किस नाम से जानी जाती है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि जवाहर रोजगार योजना की अम्ब्रेला योजना बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है उत्तर प्रदेश में समाजवादी पेंशन योजना का प्रारंभ कब हुआ? उत्तर प्रदेश में समाजवादी पेंशन योजना का प्रारंभ कब हुआ? राइट आंसर हो जाएगा जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 320 का ऑप्शन नंबर सी 2014-15 बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि जैव विकास में उत्परिवर्तनों का महत्व क्या है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 321 का। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि आनुवांशिक विभिन्नताएं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर इधर कर ले आंसर, हाँ बताइए, आनुवांशिक विभिन्नताएं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर जो भी बता रहे हैं ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्परिवर्तनों का कारण क्या है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन question number 22, question number 22 का बता रहे हैं यहाँ पर जीन में आकस्मिक परिवर्तन, जीन में आकस्मिक परिवर्तन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मध्यकालीन मुगल तथा इस्लामिक इतिहास का एशिया का सबसे बड़ा संग्रह कहाँ है?
राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 323 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी अलीगढ़ विश्वविद्यालय, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी अलीगढ़ विश्वविद्यालय बिल्कुल सही आंसर होगा आपका। अगला है कि कुषाणकालीन कला का सबश्रेष्ठ संग्रह निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस नगर के संग्रहालय में सुरक्षित है? राइट आंसर क्या होगा, फटाफट आंसर देंगे। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 324 का बता रहे हैं यहाँ पर वाराणसी में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। गोरखपुर में स्थित राहुल सांकृत्यायन संस्थान में किन दुर्लभ वस्तुओं का संग्रह किया गया है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 325 का बता रहे हैं कि मोहरे, मुद्रापात व सिक्के, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि प्रसिद्ध कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत की देवनागरी लिपि में लिखी गई प्राचीनतम पोथी प्रदेश के किस संग्रहालय में सुरक्षित है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 326 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि लखनऊ संग्रहालय में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि धर्मचक्र परिवर्तन की मुद्रा में बैठे हुए भगवान बुद्ध की प्रतिमा उत्तर प्रदेश के किस संग्रहालय में सुरक्षित है? क्वेश्चन नंबर 327 का बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन का आंसर सही आ रहा है। पुरातत्व संग्रहालय सारनाथ में राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि मुगल और कांगड़ा शैली के चित्रों का सबसे अधिक संग्रह किस संग्रहालय में है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 328 का यहाँ पर बता रहे हैं कि भारत कला भवन वाराणसी में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोक कला संग्रहालय लखनऊ में कितनी कलाकृतियों का संग्रह किया गया है? देखो गाइस, मैंने लगभग सारे क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं, लेकिन मैं आप सभी प्यारे भाइयों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिसने अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया है, मैं क्लास को लाइक ज़रूर कर देंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखो गाइस, मेरा सर दर्द करने लगा है, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपके सारे क्वेश्चन कंप्लीट करवा दूँ। देखो, लोक कला संग्रहालय लखनऊ में कितने कलाकृतियों का संग्रह किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनतीस का सोलह सौ बता रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में बौद्ध संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही है, कुशीनगर पड़रौना में ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सही है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में रजा लाइब्रेरी कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में रजा लाइब्रेरी कहाँ पर स्थित है? फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 331 का बता रहे हैं कि रामपुर में रजा लाइब्रेरी जो है गाइस ये रामपुर में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि रजा लाइब्रेरी की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर 332 का है, बताएंगे फटाफट आंसर क्या हो जाएगा।
जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का बता रहे हैं यहाँ पर कि नवाब फैजुल्ला खां के द्वारा किया गया था, ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मालिक मंझन की मदमाल मालती नामक पुस्तक की संपूर्ण प्रतियां प्रदेश के, मतलब यहाँ पर यह क्वेश्चन पूछा गया है कि जो मदमालती नामक पुस्तक है जिसके लेखक मालिक मंझन है, उनकी संपूर्ण प्रतियां जो हैं वो प्रदेश के किस संग्रहालय में सुरक्षित की गई हैं। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तैंतीस बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर देंगे। बिल्कुल सही है, रजा लाइब्रेरी रामपुर में, बिल्कुल सही आंसर आपका डी हो जाएगा। भारत कला भवन उत्तर प्रदेश में अभी गाइस इसके पहले ही आया था क्वेश्चन, वाराणसी आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं वाराणसी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि महात्मा बुद्ध की परिनिर्वाण स्थली कहाँ है। मैंने आपको इसकी ट्रिक भी बताई थी, गौतम जन्मे लुम्बिनी, बोध गया में ज्ञान, सारनाथ में सीख दी, कुशीनगर में जान। यहाँ पर आप देख लीजिए आपसे क्या पूछा गया है, परिनिर्वाण का मतलब हुआ कि उनकी जान कहाँ पर गई थी, कुशीनगर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष लगभग कितने मेलों का आयोजन किया जाता है। लगभग कितने मेलों का आयोजन किया जाता है। मेले में घूमने में बहुत मजा आता है ना, जलेबी खाने में, बिल्कुल मजा तो आता ही है, लेकिन मजा अब तब और आएगा जब वर्दी में जाओगे मेले में। मेरे कहने का मतलब है जब आपका सपना पूरा हो जाएगा, आपके माता-पिता का सपना पूरा हो जाएगा। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष लगभग कितने, लगभग बताया गया है, एग्जैक्ट मेले नहीं, क्योंकि गाइस मेले बहुत बढ़ते रहते हैं ना। 336 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं 2250 बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्वामी हरिदास जयंती का प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश के किस नगर में आयोजन किया जाता है? स्वामी हरिदास जो थे ये गाइस तानसेन के गुरु थे, आपको पता होगा, इसके पहले ये क्वेश्चन आया हुआ था। और इनकी जयंती पर प्रतिवर्ष का मतलब जो गाइस जयंती है वो किस नगर में आयोजित की जाती है? राइट आंसर हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन वृंदावन बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्तर प्रदेश में कहाँ पर मनाया जाता है? बताएंगे इसका सही आंसर क्या होगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर अड़तीस का बता रहे हैं आगरा में, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर जो भी बता रहे हैं ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आगरा में। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में गढ़ का मेला कहाँ लगता है? उत्तर प्रदेश में गढ़ का मेला कहाँ लगता है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनतालीस का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि गढ़ मुक्तेश्वर में, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा। देखो यहाँ पर गढ़ बताया गया ना, तो आप खुद समझ सकते हैं कि गढ़ मुक्तेश्वर बिल्कुल राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही है, लगभग सभी का आंसर सही आ रहा है। उत्तर प्रदेश में कबीर मेले का आयोजन किस स्थान पर किया जाता है?
जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 340 का बता रहे हैं कि बस्ती में मगहर नामक स्थान पर बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि कबीर जी की जो गाइस मृत्यु हुई थी, ये अपने मृत्यु के समय में मगहर ही चले गए थे, क्योंकि उस समय ये प्रचलित था कि जो भी मगहर में जाएगा उसको नर्क लोक मिलेगा, लेकिन गाइस ऐसा कुछ भी नहीं है, इसीलिए इन्होंने इसे सिद्ध करने के लिए मगहर चले गए थे, याद रखिएगा। अगला है कि शहीद मेले का आयोजन उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष कहाँ पर किया जाता है? शहीद मेले का बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और बहुत ही इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा, क्वेश्चन नंबर 341। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि हापुड़ बिल्कुल राइट आंसर होगा, हापुड़ में ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में बटेश्वर नाथ के प्रसिद्ध मंदिर में लगने वाले पशुओं का मेला किस मेले के नाम से जाना जाता है? यानी कि बटेश्वर नाथ के प्रसिद्ध मंदिर में जो पशुओं का मेला लगता है इसे किस मेले के नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 342। लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन का आंसर सही आ रहा है। बटेश्वर मेला के नाम से जाना जाएगा, क्योंकि बटेश्वर नाथ के प्रसिद्ध मंदिर में मेला लगता है तो बटेश्वर मेला के नाम से जाना जाता है। उत्तर प्रदेश में नख कटैया मेला कहाँ पर लगता है? नख कटैया मेला याद रखिएगा, नख कटैया मेला कहाँ पर लगता है? 343। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 343 का बता रहे हैं यहाँ पर कि वाराणसी में बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी होती है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 344 का बता रहे हैं कि प्लेटलेट्स की, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में अर्धकुंभ का आयोजन कितने वर्ष के पश्चात होता है? देखो गाइस उत्तर प्रदेश में जो गाइस कुंभ लगता है वो प्रयागराज में लगता है, और अगर कुंभ की कितने वर्ष के पश्चात होता है तो 12 वर्ष के बाद, लेकिन अगर अर्ध कुंभ कहा जाएगा तो 6 वर्ष के बाद। याद रखिएगा ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वक्त से लड़कर जो अपने नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। कल क्या होगा कभी मत सोचो, क्या पता कल वक्त खुद अपनी तस्वीर बदल दे। मोटिवेशन लाइन आपके लिए लिखी गई है कि इंसान जो है वो गाइस अपने वक्त से लड़कर अपना नसीब बदल सकता है और वो अपनी तकदीर भी बदल सकता है। और अगर आप ये मत सोचना कि आगे हमारा क्या होगा, हम तैयारी करें तो हमारा सिलेक्शन होगा भी या फिर नहीं, ये मत सोचना, क्योंकि क्या पता है कि कल जो वक्त है वो खुद अपनी तस्वीर बदल दे। ये मोटिवेशन लाइन मैंने आपके लिए लिखा है ताकि आपके अंदर ये जज्बा होना चाहिए कि मुझे इस बार सिलेक्शन लेना है, मुझे इस बार वर्दी पाना है। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर घाटों व मंदिरों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 346 का बता रहे हैं कि वाराणसी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बौद्धों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल सारनाथ प्रदेश के किस नगर के निकट स्थित है? तीन सौ सैंतालीस बिल्कुल सही है, लगभग सभी का आंसर सही आ रहा है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे वाराणसी बिल्कुल राइट आंसर होगा। तीन सौ सैंतालीस का सही आंसर होगा वाराणसी। रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि का आश्रम उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है?
देखो, हम रामायण के रचयिता जो महर्षि वाल्मीकि हैं, उनका आश्रम कहाँ है? बिठूर में है मित्र। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गोस्वामी तुलसीदास को समर्पित तुलसीदास मानस मंदिर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तुलसीदास मानस मंदिर कहाँ पर स्थित है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं वाराणसी में, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के ललितपुर में देवी सिंह बुंदेला ने कौन सा मंदिर बनवाया था? क्वेश्चन नंबर साढ़े तीन सौ यानी कि तीन सौ पचास का सही आंसर हो जाएगा नरसिंह मंदिर, देवगढ़ किला, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। द्वारिकाधीश का प्रसिद्ध मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर में है? द्वारकाधीश का प्रसिद्ध मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर में है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी मथुरा में है मित्र, याद रखिएगा मथुरा आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि प्रसिद्ध जे के मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? यहाँ पर में लिखा गया है, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है ना, बहुत क्वेश्चन टाइप करने थे मित्र। तो उत्तर प्रदेश के किस नगर में जे के मंदिर स्थित है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। देखो राइट आंसर जो होगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ बावन है ना, राइट आंसर हो जाएगा कानपुर में, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध राधा स्वामी मंदिर किस नगर में स्थित है? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राधा स्वामी मंदिर जो है ये किस नगर में स्थित है? बताएँगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन की जो राधा स्वामी का मंदिर है ये किस नगर में स्थित है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आगरा में, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध ओलोपी देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तीन सौ चौवन नंबर क्वेश्चन है, बताएँगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौवन का कि प्रयागराज जिले में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत माता का मंदिर बना हुआ है? बताएँगे इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही है, लगभग सभी का आंसर सही आ रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ पचपन है ना, इसका सही आंसर जो हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन वाराणसी बता रहे हैं, भारत माता का मंदिर वाराणसी में है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध चंद्रिका देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ छप्पन का यहाँ पर लखनऊ में, चंद्रिका देवी का मंदिर लखनऊ में है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अवंतिका देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ सत्तावन का बता रहे हैं बुलंदशहर, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध सरस्वती माता देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जहाँ से शुभारंभ हुआ था, यानी कि मेरठ, बिल्कुल सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस नगर में मुगल शासक अकबर की राजपूत रानी मरियम की दरगाह स्थित है?
राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनसठ का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन आगरा बता रहे हैं, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि आगरा के किले में मुगल शासक शाहजहां द्वारा निर्मित निर्मित मस्जिद किस नाम से जानी जाती है? निर्मित मस्जिद किस नाम से जानी जाती है? फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मोती मस्जिद के नाम से जाना जाता है भाई। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तीन सौ इकसठ नंबर का बताएंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? फतेहपुर सीकरी में है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जौनपुर में स्थित झांझरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ बासठ का बता रहे हैं कि इब्राहिम सरकी के द्वारा करवाया गया था, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बाले मियाँ की दरगाह उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? किस नगर में स्थित है? मेरठ में स्थित है, याद रखिएगा। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सूफी संत शाह अलाउद्दीन साबिर की दरगाह उत्तर प्रदेश में कहाँ है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौंसठ का, जो भी हमारे प्यारे मित्र क्लियर बता रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सूफी संत सैयद अब्दुल रज्जाक की दरगाह उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ पैंसठ का बता रहे हैं कि बांसा बाराबंकी में, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि संत हजरत सुल्तानुल आरफीन की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ छियासठ का, जो भी हमारे प्यारे मित्र बता रहे हैं बदायूं में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी जो है ये आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि फ़कीर सैयद सालार मस्जिद मसूद गाजी की दरगाह उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ सड़सठ। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बहराइच में, ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल राइट आंसर होगा। जो भी हमारे प्यारे मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बहराइच। उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा देवा में, ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संत सैयद महमूद शाह अशरफ जहांगीर की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनहत्तर का कि छौछा जो कि अंबेडकर नगर में पड़ता है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मुगल शासक अकबर द्वारा निर्मित अनेक छतरियों वाली प्रसिद्ध जामा मस्जिद उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है?
जामा मस्जिद जो है ये उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। याद रखिएगा प्यारे भाई, ऑप्शन बी फतेहपुर सीकरी में। अगला क्वेश्चन है कि औरंगजेब की गवर्नर बहरम खां पर द्वारा बनवाई गई चुनार मस्जिद उत्तर प्रदेश, मतलब चुनार मस्जिद जो है ये उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है, इसका आंसर देंगे। राइट आंसर हो जाएगा चुनार मस्जिद जो है ये मिर्जापुर में है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सरकी सुल्तानों द्वारा जौनपुर में निर्मित सर्वश्रेष्ठ मस्जिद कौन सी है? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ बहत्तर का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि अटाला मस्जिद, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसने सितार का आविष्कार किया? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिहत्तर का, बिल्कुल सही है, लगभग लगभग सभी का आंसर सही आ रहा है। Amir Khusro, option number C आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में जौनपुर जिले की कहार जाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौहत्तर का जो भी हमारे प्यारे मित्र बता रहे हैं चौरसिया नृत्य, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में आदिवासियों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा कर्मा नृत्य किया जाता है। याद रखिएगा ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि दप्पू नृत्य किस प्रदेश का नृत्य है? बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ छिहत्तर का बता रहे हैं कि आंध्र प्रदेश में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सेसेर कविता निम्नलिखित में से किसकी रचना है? यह लिखा गया है रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत दुर्दशा के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत दुर्दशा के लेखक कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत के अलावा तमिल भाषा की कहाँ की आधिकारिक भाषा है? भारत के अलावा तमिल भाषा जो है कहाँ की आधिकारिक भाषा है, यानी किस देश की, बताएंगे। राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ उन्यासी। राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका और सिंगापुर। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तमिल भाषा जो है ये गाइस श्रीलंका और सिंगापुर की भी आधिकारिक भाषा है। अगला है कि उत्तर प्रदेश में बुंदेलखंड क्षेत्र में वीर रस से भरपूर प्रसिद्ध गायन शैली कौन सी है? वीर रस से भरपूर कहा गया है, आपको पता होगा आल्हा जो है ये गाइस वीर रस से भरा होता है। आल्हा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन किस पद्धति द्वारा होता है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यासी का बता रहे हैं कि एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस पौधे में फूल नहीं होते? तीन सौ बयासी।
राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फर्न। फर्न जो है इसमें फूल नहीं होते हैं। अब यहाँ पर आप देख लीजिए, कुछ बच्चे कहेंगे कि गूलर में फूल नहीं होते हैं। गाइस ये कहावत है कि गूलर में फूल नहीं होते, लेकिन कहा जाए तो जो फल होते हैं उसी में फूल भी होते हैं, तो आप इसे मत बताइएगा कि गूलर में नहीं होते हैं, ठीक है। फर्न में फूल नहीं होते हैं, ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला है कि बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिन के भीतर लगाना चाहिए? बताएंगे तीन सौ तिरासी का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही है, जन्म के एक हफ्ते बाद, ऑप्शन डी यानी कि सात दिन के बाद बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि कत्था बनाने हेतु किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है? खैर। खैर जो है गाइस ये बबूल की तरह होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन डी खैर। कत्था बनाने हेतु किस लकड़ी का प्रयोग होता है? खैर वही रिपीटेड है। अगला कि हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? अब ब्लैक बॉक्स मैंने बता दिया तो ऐसा मतलब नहीं है कि ब्लैक है तो काला होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि नारंगी होता है, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? तीन सौ सतासी नंबर का बताएंगे। राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डेटिंग विधि द्वारा, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि ग्रांड ट्रंक सड़क की योजना किसने बनाई थी? अगर कहा जाए जीटी रोड किसने बनवाई थी तो उसका भी राइट आंसर शेरशाह सूरी ही होगा। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि दलाल स्ट्रीट कहाँ स्थित है? <coughs> बताएंगे तीन सौ नवासी नंबर का सही आंसर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा मुंबई में। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं मुंबई, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मुंबई में। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में नगरपालिका के गठन हेतु किस नगर की, किसी नगर की जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर तीन सौ नब्बे का बता रहे हैं कि बीस हजार कम से कम होनी चाहिए नगरपालिका के गठन हेतु, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यानवे है कि भारत सर्वश्रेष्ठ उत्पादक एवं उपभोक्ता है किसका? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं चाय का, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यानवे का ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है। फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ बानवे का। जो भी हमारे प्यारे मित्र बता रहे हैं गेहूं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गेहूं जो है ये नकदी फसल बिल्कुल भी नहीं है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि मत्स्यन किस प्रकार की आर्थिक क्रिया है?
राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरानवे का प्राथमिक आर्थिक क्रिया है। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। व्यापारिक रूप से मत्स्य पालन का व्यवसाय क्या कहलाता है? व्यापारिक रूप से कहा जाए या फिर अगर आपसे सीधा सीधा कहा जाए कि मत्स्य पालन का व्यवसाय किस, किसे कहा, मतलब क्या कहलाता है, या फिर मत्स्य पालन जो है ये किसके अध्ययन में किया जाता है, तो देखो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौरानवे का जो भी बता रहे हैं कि पीसी कल्चर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नीली क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? नीली क्रांति जो है ये किससे संबंधित है? याद रखिएगा नीली क्रांति तो नील नहीं होगी, मत्स्य होगा। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मत्स्य पालन से संबंधित यानी मछली पालन से संबंधित है। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि प्लैंकटन क्या है? प्लैंकटन जो है ये क्या है? समुद्री मछलियों का भोजन होता है। तीन सौ छियानवे का ऑप्शन डी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 397 का ऑप्शन नंबर सी अटलांटिक महासागर बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन धात्विक खनिज है? सही आंसर हो जाएगा सोना जो है एक प्रकार का धात्विक खनिज है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन एक आणविक खनिज है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका मोलिब्डेनम जो है गाइस ये आणविक खनिज है। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 399 यानी कि 399 का ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया का महत्वपूर्ण लौह अयस्क उत्खनन केंद्र कहाँ है? राइट आंसर हो जाएगा पिलवारा में। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जगदीशपुर के राजा कौन थे? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 401 का जो भी हमारे मित्र मित्र बता रहे हैं कि कुंवर सिंह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार से किसने किया? कुंवर सिंह के द्वारा ही किया गया था। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं कुंवर सिंह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गडकरी विद्रोह का केंद्र था। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 403 का जो भी हमारे मित्र मित्र बता रहे हैं कि कोल्हापुर में ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बोलते बोलते गाइस गला सूख चुका है और बोलते बोलते मेरा सर दर्द करने लगा है, लेकिन आप ऐसे मित्र हैं कि क्लास को लाइक तक नहीं करते हो। अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं तो आपका भी फर्ज बनता है क्लास को लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिला करे। ठीक है, अगला है कि रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? क्वेश्चन नंबर 404 का बताएंगे रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम था मणिकर्णिका। याद रखिएगा ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वर्ष के विद्रोह के निम्न नेताओं में, यह मतलब यह है गाइस कि अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन वर्ष के विद्रोह के निम्न नेताओं में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया?
जो भी हमारे प्यारे मित्र बता रहे हैं मंगल पांडे, जिनके द्वारा पहली गोली बैरकपुर छावनी में चलाई गई थी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर। जो भी हमारे मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र कौन सा था? जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र जो था यह रांची, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अखिल भारतीय किसान सभा सबसे पहले कहाँ आयोजित की गई? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसने नारा दिया कि मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? यानी मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर, ये नारा किसने दिया? सही आंसर हो जाएगा श्री नारायण गुरु के द्वारा दिया गया। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? क्वेश्चन नंबर 409 का फटाफट आंसर देंगे, क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन। तो लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। वल्लभ भाई पटेल के द्वारा बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया गया था। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसकी स्थापना ज्योतिबा फूले ने की? जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि सत्यशोधक समाज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई थी। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि किस वायसराय के शासनकाल में पहला फैक्ट्री अधिनियम पारित किया गया? बिल्कुल सही है क्वेश्चन नंबर 411 का जो भी हमारे प्यारे मित्र बता रहे हैं कि लॉर्ड रिपन के शासनकाल में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा कि अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो सूरत में स्थापित की थी। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? याद रखिएगा 1600 में हुई थी। ठीक है, अगला आपके सामने कि किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का कार्य संचालन चल रहा था? क्वेश्चन नंबर 412 का जो भी हमारे प्यारे मित्र बता रहे हैं यहाँ पर कि छोटा नागपुर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया कब? जो भी प्यारे मित्र बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 413 का अठारह में यानी कि 1895 में बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही है लाला लाजपत राय, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 415 का अठारह में, जो भी प्यारे मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में क्षेत्र के प्रमुख और उप प्रमुख कार्यों का काल कितने वर्ष का होता है? जो भी प्यारे मित्र क्वेश्चन नंबर 416 का बता रहे हैं कि पांच वर्ष का, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश पंचायत व्यवस्था का अंग है?
जो भी प्यारे मित्र क्वेश्चन नंबर 417 का बता रहे हैं कि जो क्षेत्र पंचायत, ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, ये तीनों जो है ये गाइस उत्तर प्रदेश में पंचायत व्यवस्था का अंग है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इनमें सभी। ग्राम सभा की सदस्यता प्राप्त करने के लिए कम से कम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 418 का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी 18 वर्ष बता रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश ग्राम सभा का प्रधान कितने वर्ष तक अपने पद पर बना रह सकता है? चुनाव करवाया जाता है प्रधान का तो कितने वर्ष तक करवाया जाता है? जब प्रधान बन जाते हैं तो कहते हैं पाँच साल तो मुझे कोई हटवा ही नहीं सकता है, पाँच वर्ष तक। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश ग्राम सभा के प्रधान पद के लिए कम से कम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 420 का, जो भी हमारे प्यारे मित्र बता रहे हैं यहाँ पर 21 वर्ष, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका 21 वर्ष, यहाँ पर ऑप्शन बी है, ठीक है, 21 वर्ष, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत का संगठन कम से कम कितने हजार की जनसंख्या पर किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 421 का बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही है, कम से कम 1000 जनसंख्या होनी चाहिए। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश ग्राम पंचायत के प्रधान एवं उप प्रधान के पद के लिए किसी व्यक्ति की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत के प्रधान एवं उप प्रधान के लिए किसी भी व्यक्ति की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? मैंने अभी बताया कि प्रधान की आयु कम से कम 21 वर्ष होनी चाहिए। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी 21 वर्ष। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम के अनुसार ग्राम पंचायत का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? क्वेश्चन नंबर 423, बिल्कुल सही, ग्राम पंचायत यानी जो ग्राम प्रधान का कार्यकाल होता है अपने पद पर पाँच वर्ष तक बना रहता है। वही गाइस ग्राम पंचायत के संशोधन अधिनियम के अनुसार ग्राम पंचायत का जो कार्यकाल होता है वह पाँच वर्ष का ही होता है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रधान या उप प्रधान को हटाने के लिए कोई बैठक उसके चुनाव के कितने वर्ष के भीतर नहीं बुलाई जा सकती? सही आंसर हो जाएगा एक वर्ष के भीतर नहीं बुलाई जा सकती। क्वेश्चन नंबर 424 का ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि नई पंचायती राज व्यवस्था में पिछड़े वर्ग के लिए ग्राम पंचायतों में कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित रखने का प्रावधान किया गया है? जो भी प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 425 का ऑप्शन नंबर डी 27 प्रतिशत बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम 1994 के अनुसार जिला परिषद व क्षेत्र समिति क्षेत्र समिति के नाम बदलकर क्या रखे गए हैं?
जो भी प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 426 का बता रहे हैं कि जिला पंचायत व क्षेत्र पंचायत, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्राम पंचायत के एक प्रधान और एक उप प्रधान के अतिरिक्त कितने सदस्य हो सकते हैं? ग्राम पंचायत में एक प्रधान और एक उप प्रधान के अतिरिक्त कितने सदस्य हो सकते हैं? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का हो जाएगा आ, कितने होंगे कितने होंगे? नौ से पंद्रह तक, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपको ऑप्शन बी नौ से पंद्रह तक। उत्तर प्रदेश जिला पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव किस प्रकार होता है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 428 का बता रहे हैं कि गुप्त मतदान द्वारा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर गुप्त मतदान नहीं होगा तो तो गाइस पूरा भेद ही खुल जाएगा कि किसको किसने वोट दिया है। इसमें मार और पीट भी हो सकती है ना। हाँ बिल्कुल। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश जिला पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? क्वेश्चन नंबर चार सौ उनतीस का जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि पांच वर्ष का, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विस्तृत मैदानी भाग को कितने उपभागों में बांटा जा सकता है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि तीन भागों में, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है? जो भी प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर चार सौ इकतीस का बता रहे हैं कि गोंडवाना लैंड का बिल्कुल सही आंसर होगा। देखो मैं आपको बता दूं, साढ़े सात बजे आपकी जीके प्लस साइंस की क्लास होती है, शाम छः बजे आपकी हिंदी की क्लास होती है, सुबह दस बजे आपकी रीजनिंग की क्लास होती है, साढ़े बारह बजे मैथ की क्लास होती है। सभी प्यारे भाई बहन डेली क्लास में आया करें। गंगा के ऊपरी मैदानी भाग की जलवायु कैसी है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 432 का ऑप्शन नंबर बी गर्म और आर्द्र, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला है कि गंगा के ऊपरी मैदान की लंबाई व चौड़ाई कितनी है? तो देखो यहाँ पर गाइस जो गंगा की ऊपरी मैदान की लंबाई और चौड़ाई है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। लंबाई 500 किलोमीटर है, चौड़ाई 80 किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर मैं इस प्रकार कर दूं, नहीं तो बच्चे जान नहीं पाएंगे। 500 किलोमीटर व 80 किलोमीटर, ठीक है, 433 का ऑप्शन बी। अगला है कि गंगा के मध्य मैदानी भाग की ऊंचाई कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा 145 से 225 मीटर। अगला है कि गंगा नदी के पूर्वी मैदानी क्षेत्र के समुद्र तल से ऊंचाई लगभग कितनी है? जो भी प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 435 का यहाँ पर बता रहे हैं कि 80 से 100 मीटर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि गंगा के मैदानी मध्य मैदानी भाग में पाई जाने वाली कृषि योग्य मिट्टी कौन सी है? जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि यहाँ पर गाइस जो क्वेश्चन नंबर 436 यानी कि 436 है, गंगा के मध्य मैदानी भाग में पाई जाने वाली कृषि योग्य मिट्टी कौन सी है?
बिल्कुल से कांप मिट्टी यहाँ पर सही होगा, ठीक है, कांप मिट्टी जो है ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि गंगा के पूर्वी मैदान भाग में पाई जाने वाली प्रमुख मिट्टी कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number four three seven का ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बुंदेलखंड व बघेलखंड के भूभाग उत्तर प्रदेश के किस भाग के अंतर्गत आते हैं? दो क्वेश्चन और बचे हैं बस। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चार सौ अड़तीस का दक्षिणी पठारी भाग के अंतर्गत, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के दक्षिण में स्थित पठारी भाग के सबसे अधिक ऊंचा, ऊँची पहाड़ी कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा सोनाखान पहाड़ी, ये आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Today's last question, Uttar Pradesh में भाभर की तंग पट्टी किस स्थान पर पाई जाती है? लास्ट है, बताइए। राइट आंसर हो जाएगा तराई क्षेत्र में, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर
हो जाएगा। तो खत्म हुआ हमारा यहाँ पर पूरी तरीके से। मत सोचो कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता, हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता। जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। ये मोटिवेशन लाइन आपके लिए लिखी गई है ताकि आप ये मत सोचना कि मेरे सपने आखिर क्यों पूरे नहीं होते। मेरे बड़े भाई, आपका सपना पूरा होगा, आप वर्दी जरूर पहनोगे, लेकिन संघर्ष जारी रखना है, क्योंकि जो संघर्ष करता है वही गाइस आगे चल करके सूर्य बनकर निकलता है। तो आज की क्लास अब यहीं पर समाप्त करेंगे। अब आगे बोलने की मेरी गाइस हिम्मत नहीं है, मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया है। अब आप ये बता दीजिए कि आप सभी को हमारी मेहनत कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिए, एक बार सभी प्यारे भाई बहन दिल से लाइक ज़रूर कर देंगे। इसके अलावा मैं आप सभी प्यारे भाइयों से एक रिक्वेस्ट करके कमेंट्स पूछता हूं कि आप सब बताइए कि इसमें से कौन-कौन बच्चों ने पूरी क्लास एक साथ देखी है, बीच में ब्रेक नहीं लिया है। हाँ, अगर आप कुछ खाने पीने चले गए हैं, चाय खाने खाने चले गए हैं, समोसे कुछ भी खाने चले गए तो उससे मतलब नहीं है, लेकिन अगर आपने कोई अन्य काम नहीं किया तो आप बताइए कि आपने एक साथ ही पूरी वीडियो देखी है। मैं कोशिश करूंगा कि गाइस ये UP GK हमारा तो पूरा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन था कंप्लीट हुआ। अब मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपका वन लाइनर क्वेश्चन लेकर आऊं ताकि आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। क्या आप वन लाइनर क्वेश्चन के लिए तैयार हैं, आप ये भी बता दीजिएगा, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करेंगे। पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel exam guruji by Arvind sir पर मिल जाएगी, आप वहां से जाकर के इसकी पीडीएफ पा सकते हैं। तो मिलते हैं दूसरी नई क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।